पचास लाख से ज़्यादा। पचास लाख से जो ज़्यादा होगा मेगापोलिस, और पचास लाख से कम होगा मेट्रोपॉलिटन। मेगापोलिस कितने? तीन। सबसे बड़ा दिल्ली, दूसरा
गजब, ठीक है, अब सही है। हाँ? तो नमस्कार, Dhara GS में मैं पुखराज गिरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं ना बिना माइक चालू करे स्वागत कर रहा था, फिर मेरे को ऐसा लगा कि माइक शायद चालू नहीं रखा हूं करके। इन एनी केस, चलो अब हम लोग शुरू करते हैं फटाफट से। आप सभी को good morning, Prem, Preeti, Pranesh, Kavita, good morning. आप लोग ज्यादा से ज्यादा इस सेशन को क्या कर दो, शेयर कर दो, और हम लोग क्या करते हैं तो फटाफट शुरू करते हैं। मैं आप सभी को एक बात और बता देना चाहता हूं कि इस सेशन को अब हम लोग क्या कर रहे हैं तो ऑफलाइन भी ऑफर कर रहे हैं। आपको लाइव पढ़ना है तो यूट्यूब के माध्यम से लाइव पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर रायपुर में हो, आने की इच्छा है तो हमारा सेंटर अनुपम गार्डन के ठीक बगल में है। केएफसी देखे होगे ना, तोप देखे हो, सामने केएफसी है, उसी के ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे, तो आ सकते हैं। क्या कमेंट है सर? ऐप में टाइप्ड पीडीएफ शो नहीं हो रहा है Sarguja Division का। दिक्कत Sarguja Division के समय वही हुआ था कि आधा चीज मिट गया था जो मैं लिखा रहा था, और इसलिए मेरे को वीडियो बंद करना पड़ा था, तो उसका पीडीएफ में थोड़ा बहुत कमी रहेगा, तो उसके लिए निवेदन है कि प्लीज वीडियो को भी साथ में देख लेंगे। फटाफट से जुड़ जाओ, शेयर कर दो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो यार इसको बढ़िया से, और उसके बाद अपन शुरू करते हैं। फिर वॉइस बता दो सही है कि नहीं, विजुअल्स बता दो दिख रहा है अच्छे से कि नहीं दिख रहा है, फिर अपन शुरू कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
चलो शुरू करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इस वीडियो के माध्यम से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपना बिलासपुर संभाग। कल लंबा हो गया, कर रहे थे सर ज्यादा लंबा हो रहा है करके, तो मैंने ऐसा डिसाइड किया है कि संभाग को मैं
पॉपुलेशन, कैपिटल सिटी,
मतलब बिलासपुर संभाग का आधा हिस्सा आज करा दूंगा, बिलासपुर संभाग का बचा हुआ हिस्सा मैं अगले वीडियो में कराऊंगा। और कुछ कमेंट है क्या, एक बार देख लेने दीजिए। सर सब सही है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं अपन। देखो सबसे पहले क्या किया जाए, तो आज का टॉपिक बता दिया जाए। टॉपिक क्या है भाई, तो देखो आज हम लोग बिलासपुर संभाग, Bilaspur Division जो है ना, ये पढ़ने वाले हैं, ठीक है। Bilaspur Division को एक बार अपन मैप के माध्यम से पहले समझ लेते हैं कि भैया ये जो संभाग है बिलासपुर संभाग, इसमें ना कितने जिले हैं, उसके लिए मैप अपन को बनाना है। सबसे पहले ये जो डिस्ट्रिक्ट है ना, ये अपना है मुंगेली, ठीक है। मुंगेली के बाद नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट है जीपीएम, गौरेला पेंड्रा मरवाही। अगला जो डिस्ट्रिक्ट है बिलासपुर, ऊपर दिखेगा कोरबा, फिर दिखेगा ये जांजगीर चांपा सक्ती। फिर अगला क्या है, अगला है रायगढ़, फिर है सारंगढ़ बिलाईगढ़। समझ गए? तो ये जो आठ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मुंगेली, गौरेला पेंड्रा मरवाही, बिलासपुर, कोरबा, जांजगीर चांपा, सक्ती, रायगढ़ और सारंगढ़ बिलाईगढ़, इसको मिलाकर बनता है क्या, बिलासपुर संभाग, ठीक है। आज क्या क्या पढ़ेंगे, आज अपन मुंगेली पढ़ लेंगे, साथ में अपन गौरेला पेंड्रा मरवाही पढ़ लेंगे, बिलासपुर भी पढ़ लेंगे, और क्या पढ़ लेंगे, कोरबा। तो अपना टारगेट है चार डिस्ट्रिक्ट आज पढ़ना है, बचा हुआ चार को क्या करेंगे अगली क्लास में, ठीक है। चलिए, आप सभी को यह भी पता है कि वीडियो की शुरुआत एक साहित्यकार से होती है, तो आज के साहित्यकार जो है ना, उनके लिए एक छोटी सी कहानी है, इस कहानी को आप जरा अच्छे से समझ जाएं, ठीक है। राजेंद्र साहू जी बता रहे हैं मुंगेली मोर ससुराल हरे, ठीक है। तो मैकेल बताऊं का कहाँ है तेला, असल में राजेंद्र जो है ना वो मेरा छोटा भाई है, इसलिए उसको इस प्रकार की बात मैं बोल रहा हूँ। बाकी ऐसा मत समझना कि सर कैसे कैसे बोला थे, ठीक है, ठीक है। तो एकदम मेरे छोटे भाई जैसा है वो, कमेंट कर रहे हैं मेरे इस वीडियो पे। चलो, तो सबसे पहले ध्यान रखना, एक ना डोकरी है, एक क्या है? डोकरी है, ठीक है। अब ये जो डोकरी है ना, ये अपने दमांद के साथ, किसके साथ? दमांद के साथ। कहां गई पता है? ये गई है शिव मंदिर। तो डोकरी दमांद के साथ कहां गई है? शिव मंदिर। अब जब ये शिव मंदिर गई तो ये सबसे पहले शंकर जी के सामने क्या जलाई? एक ठो दिया। क्या जला दी? एक ठो दिया जला। अच्छा, दिया जलाने के बाद ये शंकर भगवान में क्या चढ़ा दी? मोंगरा। मोंगरा फूल जी। मैंने क्या बताया? एक जन डोकरी है, एक जन क्या है? डोकरी है। डोकरी क्या है? दमांद है। तो डोकरी अपने दमांद के साथ शिवजी मंदिर गई और मंदिर जाने के बाद क्या करी?
में।
दिया जलाई और मोंगरा का फूल चढ़ाई। ठीक है, चलिए अब डिकोड करते हैं। शिव से याद रखना, साहित्यकार का नाम है शिव शंकर शुक्ल। क्या नाम है? शिव शंकर शुक्ल साहित्यकार का। समझ गए कि नहीं समझ गए? अच्छा, अब इनकी रचनाओं की बात करें तो डोकरी से है डोकरी के कहिनी। डोकरी से क्या है? डोकरी के कहिनी। फिर क्या है? दमांद, दमांद बाबू दुलरू। तो अगली रचना दमांद से क्या है? दमांद बाबू दुलरू। दिया, तो दिया से है दिया के अंजोर। दिया क्या है? दिया के अंजोर। और अगली रचना मोंगरा। समझ गए कि नहीं समझ गए? हाँ कि ना? ठीक है, अब देखिए दिया और मोंगरा, मतलब दिया के अंजोर रचना और मोंगरा, ये दोनों दोनों क्या है? ये है उपन्यास। क्या है? उपन्यास। आपको याद होगा पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि पीएससी प्रकार पूछ देता है कि ये रचना क्या है, तो ध्यान रखना ये उपन्यास है। डोकरी की कहानी या डोकरी के कहानी, ये बेसिकली क्या है?
तो इसमें बाल कहानियां हैं। समझ में आया? इसमें बाल कहानियां हैं। और एक रचना इनकी अलग से याद रखना, रधिया, जो कि क्या है? कहानी। तो अगली रचना जो याद रखेंगे वो क्या है? रधिया, जो कि क्या है? कहानी है। I hope आप सभी समझ गए होंगे। दिव्या गुड मॉर्निंग। ठीक है, तो आप सभी को फिर से गुड मॉर्निंग है। क्लियर? तो मेरे हिसाब से आज का ये जो सेक्शन है किसका, तो साहित्यकार वाला, वो बहुत शानदार तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं डिस्ट्रिक्ट से। नाम है क्या? गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो कल की ही तरह हम लोग क्या करते हैं भाई, ड्राइव में जाके मैप को इंपोर्ट कर लेते हैं। ठीक है, कहाँ हो जी गौरेला पेंड्रा मरवाही, ये आ गया। तो ये जो है अपना पहला जिला आज का, गौरेला पेंड्रा मरवाही। ठीक है, अब कल मैंने क्या बोला था यार कि सबसे पहले क्या करना चाहिए, जिले के लोकेशन को समझने की कोशिश करनी चाहिए ताकि पता चले कि एग्जैक्ट जिला है कहां पे। तब इसको समझने के लिए क्या करना बताऊं, एक बहुत इजी चीज है, बढ़िया से व्हाइट लाइन बनाना। कहां कहां से बनाना, तो ये जितने इसके कॉर्नर्स दिख रहे हैं ना, मतलब नीचे की तरफ से, इसके बाद अगला कॉर्नर यहां दिख रहा है, फिर आप उत्तर की तरफ से। संख्या में याद रखना चाहो तो ऐसे याद रख सकते हो, साउथ की तरफ से दक्षिण की तरफ से तीन और उत्तर नॉर्थ की तरफ से दो। तो साउथ से तीन नॉर्थ से दो, क्या कर लेना आप लोग, बढ़िया से लाइन को बना लेना। अब अपन क्या करते हैं, तो दक्षिण की तरफ से चालू करते हैं, पड़ोसियों का नाम लिखते हैं। तो ये जो हिस्सा है ये हमारा बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट है। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? बिलासपुर। अब क्लॉकवाइज आगे बढ़ेंगे। कैसे बढ़ेंगे? क्लॉकवाइज। तो ध्यान रखना, यहां से यहां तक जो आप देख रहे हो ना, ये हमारा मुंगेली डिस्ट्रिक्ट है। कौन सा है? मुंगेली। तो ये बिलासपुर है, ये मुंगेली है। फिर यहां से यहां तक ये किसके साथ बॉर्डर करता है पता है? तो ये मध्य प्रदेश के साथ बॉर्डर करता है। किसके साथ बॉर्डर करता है? मध्य प्रदेश एमपी के साथ। ठीक है भाई, अब आगे घूमेंगे, ये हिस्सा अपने को मिलेगा एमसीबी।
बी, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। आपको याद होगा पहले वीडियो में जब मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर देखे थे तो थोड़ा सा हिस्सा गौरेला पेंड्रा मरवाही को टच कर रहा था। फिर आगे घूम के आएंगे तो यहां से यहां के बीच में क्या मिलने वाला है हमें, हमें मिलने वाला है अपना कोरबा डिस्ट्रिक्ट। कौन सा डिस्ट्रिक्ट मिलने वाला है जी? कोरबा। डन। तो हमने क्या देख लिया, दक्षिण की तरफ, साउथ की तरफ बॉर्डर करता है बिलासपुर के साथ, मुंगेली के साथ, वेस्ट की तरफ, पश्चिम की तरफ मध्य प्रदेश के साथ, उत्तर में नॉर्थ में क्या है मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, और वेस्ट में पश्चिम में क्या है कोरबा है। ठीक है, I hope यहां तक अच्छे से समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट देखिए, आप सभी को याद होगा कि मैं डिस्ट्रिक्ट को कैसे पढ़ाता हूं, तो मैं चार पॉइंट्स में पढ़ाता हूं। पहला पॉइंट क्या होता है? प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या होता है, तो डिस्ट्रिक्ट में हम लोग इतिहास, हिस्ट्री देखते हैं। थर्ड पॉइंट जो है उसमें क्या देखते हैं, डिस्ट्रिक्ट में ज्योग्राफी, भूगोल। और फोर्थ पॉइंट में जिले में जनजाति पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म। आप में से कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो वीडियो को पहली बार देख रहा है, तो ये जो पढ़ने का क्रम है ना, इसको मैंने फर्स्ट वीडियो में सरगुजा संभाग वाले में अच्छे से बताया है, एक बार प्लीज उसे देखिए और फिर वहां पर आप समझिए। ठीक है, और जब तक यहां पर हम क्या करते हैं तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको ध्यान होगा, हम प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन के अंतर्गत ब्लॉक्स या विकासखंड को देखते हैं। किसे देखते हैं? विकासखंड को। अब विकासखंड, तो ये जो अपना जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, गौरेला पेंड्रा मरवाही, इसमें ना हमें तीन ब्लॉक्स दिखेंगे। ठीक है, कौन कौन से ब्लॉक हैं? तो एक दिखता है इसके वेस्ट, सॉरी ईस्ट, पूर्व की तरफ, एक दिखता है इसके नॉर्थ, उत्तर की तरफ, और एक दिख जाता है इसके दक्षिण पश्चिम, साउथ वेस्ट की तरफ। ठीक है, क्या क्या नाम है? तो ये जो ब्लॉक है ना, इसका नाम है गौरेला वन, गौरेला एक। इस ब्लॉक का नाम है, हाँ नहीं यहां लिखता हूं, गौरेला दो, और ये जो ब्लॉक है इसका नाम है मरवाही। तो तीन ब्लॉक है, गौरेला वन, गौरेला टू, मरवाही। समझ में आया? अगला पॉइंट अगर आप देखो तो मैंने गौरेला दो को बॉक्स में बनाया है, तो जिले का मुख्यालय, डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर्स गौरेला दो है। समझ में आया? तो छत्तीसगढ़ में ध्यान रखना, जितने ऐसे जिले हैं जिनका दो वर्ड्स तीन वर्ड्स का नाम है, जैसे मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, सारंगढ़ बिलाईगढ़, गौरेला पेंड्रा मरवाही, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, समझ में आया? इन सब में जो पहला वर्ड है ना वो जिले का मुख्यालय बताता है। तो मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर मुख्यालय मनेन्द्रगढ़, सारंगढ़ बिलाईगढ़ मुख्यालय सारंगढ़, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी समझ गए? वैसे ही गौरेला पेंड्रा मरवाही में मुख्यालय का नाम क्या है? गौरेला। लेकिन वो गौरेला क्या है? तो विकास खंड का नाम है गौरेला दो। समझ में आया? विकास खंड का नाम क्या है? गौरेला वन, गौरेला टू, मरवाही। और जिले का मुख्यालय गौरेला टू है, जिसे गौरेला बोल देते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, नहीं तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज मत होना। ठीक, अब यहां तक होने के बाद अपन आगे बढ़ जाते हैं। तो हमने ब्लॉक देख लिया, डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर देख लिया। अगला हम नेशनल हाईवे देखते हैं। तो देखिए, मैं आज यूज होने वाले सभी नेशनल हाईवेज को एक बार बनाता हूं, ठीक है, और देख लेते हैं सभी नेशनल हाईवे जो कि आज यूज होंगे। इसके लिए अपने क्या करना है भैया, अच्छे से ना बिलासपुर संभाग को बड़ा सा बनाना है। चलो, तो डिस्ट्रिक्ट्स बन गए मुंगेली, गौरेला पेंड्रा मरवाही, बिलासपुर, कोरबा, जांजगीर चांपा, रायगढ़, सारंगढ़, बिलाईगढ़। ठीक है, अब नेशनल हाईवेज की बात करते हैं। तो सबसे पहले अपन चर्चा कर लेते हैं इस जिले से निकलने वाले नेशनल हाईवेज की। तो इस जिले से कौन कौन सा नेशनल हाईवे निकलता है, तो ध्यान रखना, सबसे पहले ध्यान रखोगे आप नेशनल हाईवे नंबर 45। दूसरा आप ध्यान रखना, रेड कलर से कर देता हूं, नेशनल हाईवे नंबर 49। तो 45 और 49 का उद्गम ओरिजिन इसी जिले से, ठीक है। दोनों की शुरुआत कहां से होती है पता है? तो दोनों की शुरुआत होती है बिलासपुर से ही। तो अपन सबसे पहले 45 पकड़ते हैं। तो 45 क्या करता है, ये बिलासपुर है, तो निकला बिलासपुर से, ये बेलगहना होते हुए फिर थोड़ा सा गौरेला पेंड्रा मरवाही काटते हुए निकल जाता है छत्तीसगढ़ से बाहर, एन एच 45। किसको किसको कनेक्ट किया, तो ऐसे लिख देता हूं बीएसपी, भिलाई स्टील प्लांट मत समझना, बिलासपुर है। तो एन एच 45 बिलासपुर को कनेक्ट करता है किससे, तो ओबेदुल्लागंज, कहां पर है, मध्य प्रदेश, नर्मदापुरम के पास में है, ठीक है, मतलब एकदम नहीं जानोगे तो भोपाल के पास है ऐसा मान लो। तो ओबेदुल्लागंज और बिलासपुर को कनेक्ट करता है नेशनल हाईवे 45। छत्तीसगढ़ में इसकी लंबाई है 98.3 किलोमीटर्स। रेडियो मिर्ची सुनते होगे तो याद हो जाएगा, रेडियो मिर्ची का वही है ना फ्रीक्वेंसी 98.3।
ठीक है Mishu, good morning, good morning. ठीक, तो ये क्या हुआ, नेशनल हाईवे 45 98.3 किलोमीटर छत्तीसगढ़ में लंबाई। अब 49 की बात करता हूं, इसको रेड कलर से लिए हैं तो 49 में निकलता बिलासपुर से है। ये क्या करता है पता है, बिलासपुर से ना ये मस्तूरी आ जाता है, फिर आ जाता है पामगढ़, फिर पहुंच जाता है कहाँ, पामगढ़ के बाद अकलतरा, फिर जांजगीर, फिर चांपा, फिर सक्ती, फिर खरसिया, फिर रायगढ़ होते हुए छत्तीसगढ़ से बाहर निकल जाता है। तो ये बेसिकली कल ज्यादा काम में आएगा, बट आज थोड़ा तो बिलासपुर में दिखेगा ही ना, इसलिए बता दे रहा हूं। ठीक है, तो नेशनल हाईवे 49 के बारे में समझना कि नेशनल हाईवे 49 बेसिकली कनेक्ट करता है किसे, बिलासपुर। किसके साथ कनेक्ट करता है, तो ये करता है, हिंदी में लिख देता हूं खड़गपुर, इंग्लिश में लिखोगे खड़गपुर लिखाता है। ठीक है, कहां पर है ये, वेस्ट बंगाल। छत्तीसगढ़ में लंबाई 49 की कितनी है, 197 किलोमीटर, एक सौ संतानवे किलोमीटर। कितना है, 197। तो ये दो ऐसे नेशनल हाईवे हो गए जो पर्टिकुलरली बिलासपुर से निकल रहे हैं, 45 और 49। अब बिलासपुर से होके जाने वाले हैं, बिलासपुर से गुजरने वाले नेशनल हाईवे पर चर्चा करते हैं। तो देखिएगा, सबसे पहले मैं यहां पर एक जिला बनाता हूं, ठीक है, ये जो जिला है इसका नाम है कबीरधाम। ठीक, के लिख देता हूं। अब पर्पल कलर से लेते हैं। बेसिकली है क्या, एक नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे नंबर 30। ठीक है, इसको दुर्ग संभाग में अपन देखना चालू करेंगे 30 को। अभी 30 के बारे में ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे, कंफ्यूजन हो जाएगा। तो नेशनल हाईवे 30 ये एंटर करता है कहां से, तो कबीरधाम जिले के बोडला से, और बोडला के बाद आता कहां पर है, कवर्धा, फिर आगे ये बेमेतरा चला जाएगा। ठीक है, अब बेमेतरा से आगे कहां चला जाएगा, बलौदा बाजार। ठीक, बलौदा बाजार शहर नहीं जिला, तो ये बी से मान लेते हैं बेमेतरा और ये सिमगा। बेमेतरा कहां पर है, तो जिला बेमेतरा, सिमगा कौन सा जिला है, तो बलौदा बाजार भाटापारा। अब जैसे ही नेशनल हाईवे नंबर 30 क्या करता है, तो ये पहुंचता है बोडला के आगे एक जगह है, नाम है पोड़ी। क्या नाम है, पोड़ी। जैसे ये पोड़ी पहुंचा, पोड़ी से इसकी एक शाखा या ब्रांच निकलती है जो कि पहुंचती कहां पर है पता है, पंडरिया होते हुए मुंगेली। मुंगेली के बाद पहुंचती है कहां, बिलासपुर। बिलासपुर के बाद सीपत होते हुए बलौदा, जांजगीर चांपा डिस्ट्रिक्ट में है, बलौदा बाजार नहीं बलौदा। इसके बाद ये पहुंचती है कहां, कोरबा, कोरबा से आगे करतला, फिर रायगढ़ के धर्मजयगढ़ और फाइनली पत्थलगांव कहाँ का? जशपुर जिले का। तो ये जो नेशनल हाईवे है जो कि पोड़ी से निकली और जोड़ी किसे? पत्थलगांव को। नाम है इसका नेशनल हाईवे 130A। तो 130A 30 की वो ब्रांच है, शाखा है, स्पर है, जो कि पोड़ी से निकल के मुंगेली, बिलासपुर, बलौदा, कोरबा, करतला, धर्मजयगढ़ होते हुए कहां जाए? पत्थलगांव तक। नाम है एन एच 130A, जिसकी छत्तीसगढ़ में लंबाई कितनी है? 279 किलोमीटर। छत्तीसगढ़ में लंबाई कितनी है? 279 किलोमीटर। ठीक है, अब नेक्स्ट और देखिएगा, आ, कौन से कलर से? एक तो लड़के लोग के साथ समस्या क्या है पता है, हम लोग को कलर वलर ज्यादा समझ में नहीं आता। दो चार ठो कलर है हमारे लिए दुनिया में, हरा है, नीला है, पीला है, लाल है, काला है, सफेद है। तो मैं हमेशा पढ़ाते पढ़ाते ना रंग में बहुत फंस जाता हूँ कि अब कौन सा कलर लिया जाए करके, समझ गए? ठीक है, अब देखिएगा नेशनल हाईवे 30 जब आगे सिमगा पहुंचती है ना, तो सिमगा से फिर से इसकी एक ब्रांच निकलती है जो कि बेसिकली ये घूम के थोड़ा सा मुंगेली का सरगांव होते हुए, पहले नांदघाट आता है बेमेतरा जिला, फिर मुंगेली का सरगांव होते हुए ये पहुंच जाती है कहाँ? बिलासपुर। और फिर ये रतनपुर होते हुए पहुंचती है पाली, कटघोरा, पोड़ी उपरोड़ा, सूरजपुर काटते हुए सीधा अंबिकापुर। समझ में आया? तो नेशनल हाईवे 30 एनएच 30 की वो शाखा जो कि किसे जोड़े? सिमगा को। किससे? अंबिकापुर से। कैसे जोड़े? तो नांदघाट, सरगांव, बिलासपुर, रतनपुर, पाली, कटघोरा, पोड़ी उपरोड़ा होते हुए उदयपुर, लखनपुर, अंबिकापुर कहलाती है नेशनल हाईवे नंबर 130। छत्तीसगढ़ में लंबाई है 390 किलोमीटर। तो 30 की दो ब्रांचेस दिखेंगी यहाँ पे, 130A और 130। दो बिलासपुर से निकली है, 45, 49। ठीक है, इसके अलावा ध्यान रखना, एक और बता देता हूं येलो कलर से, नेशनल हाईवे 49 का एक ब्रांच है जो कि निकलता चांपा से है, कोरबा होते हुए कटघोरा तक जाता है।
नाम क्या है इसका? नेशनल हाईवे 149B। किसे जोड़ा? चांपा को। किससे जोड़ा पता है? तो ये जोड़ता है कटघोरा से। लंबाई इसकी छत्तीसगढ़ में है, अभी चलता बेचारा छत्तीसगढ़ में है तो फिर बाहर थोड़ी लंबाई होगा, ठीक है। तो 149 बी चांपा से कोरबा होते हुए कटघोरा, लेंथ इसका है 70 किलोमीटर्स। ये मोटे तौर पर है। इसके अलावा 153 एक और नेशनल हाईवे दिखेगा यहां पर, जब हम लोग क्या पढ़ेंगे तो रायगढ़ और सारंगढ़ बिलाईगढ़ पढ़ेंगे तो दिखेगा अपने को, ठीक। तो 153 को मैं कल बता दूंगा, कोई दिक्कत का बात नहीं है, आज के लिए बहुत हो गया है। 45 है, 49 है, 130 है, 130 ए है और 149 बी, इतना पांच ठो नेशनल हाईवे आज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दिक्कत होता है तो वीडियो क्या करेंगे, एक बार फिर से पीछे करके देख लेंगे। तो 45 को एक बार फिर से बता दूं, बिलासपुर ओबेदुल्लागंज 98.3, 49 बिलासपुर खड़गपुर, छत्तीसगढ़ में लंबाई 197, 130 ए पोड़ी जो कि कबीरधाम में है उसको जोड़ेगा पत्थलगांव से, छत्तीसगढ़ में लंबाई 279 किलोमीटर्स। 130 सिमगा को जोड़ेगा किससे? अंबिकापुर से, छत्तीसगढ़ में लंबाई 390। लास्ट में मैंने क्या बताया है, मैंने बताया है 149 बी चांपा को कटघोरा से जोड़ेगा, छत्तीसगढ़ में लंबाई है इसकी 70 किलोमीटर्स। तो मेरे हिसाब से यहां तक आप सभी प्रॉपरली समझ गए। आज इतने सारे नेशनल हाईवेज देखने हैं, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया? मेघा गुड मॉर्निंग, ठीक है, चलो यहां तक हो गया। अब देखो जरा इस मैप पर वापस आओ, नेशनल हाईवे की बात करोगे ना तो देखना ये बिलासपुर की तरफ से 45 आ रहा है और ये काट के एमपी चला गया, समझे? इस जिले के मुख्यालय तक भी नहीं आता है नेशनल हाईवे नंबर 45, दैट इज इट. इतना सा है नेशनल हाईवे, इसके लिए तुम लोग इतना मेरे को हक खवा दिए जी, ठीक है। तो इतना ही है यहाँ पर नेशनल हाईवे। तो ब्लॉक देख लिए, हेडक्वार्टर्स देख लिए, नेशनल हाईवे देख लिए। इसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो नेक्स्ट क्या है, तो नेक्स्ट हम देखेंगे विधानसभा। बनाने की जरूरत नहीं अलग से, एक ही विधानसभा है यहाँ पर, और विधानसभा का नाम क्या है पता है? मरवाही। क्या नाम है विधानसभा का? मरवाही। एक बात ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ में 90 विधानसभा है तो 90 जन विधायक है, सबको याद नहीं रख सकते। तो कोई प्रमुख पदाधिकारी हो तो बस उनको याद रखेंगे, और कोई महिला विधायक हो तो उनको, बाकी हमको याद नहीं रखना है। तो बस विधानसभा मरवाही इतना जान लेंगे, बाकी कोई टेंशन का बात नहीं है। अच्छा, इस जिले में कोई नगर निगम है क्या, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन? तो बिल्कुल भी नहीं, इस जिले में कोई नगर निगम म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन नहीं है। इसी के साथ पहला पॉइंट प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन यहां तक खत्म हो गया, ठीक।
अनिमेश जी पूछ रहे हैं नेशनल हाईवे 49 भी है क्या? नेशनल हाईवे 49 इस संभाग में तो है, बट गौरेला पेंड्रा मरवाही में नहीं है। गौरेला पेंड्रा मरवाही में नहीं है, बट इस संभाग में तो जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है, 50 दिन में cgpsc pre क्रैक हो सकता है। रोहित जी अगर पहले से पढ़े और 50 दिन में रिवीजन की बात कर रहे हैं तो हाँ, और अगर ये कह रहे हैं कि 50 दिन में मैं आज से पहली बार पढ़ना शुरू कर रहा हूं तो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है, फिर नहीं होगा। ठीक है, और प्रफुल्ल जी गुड मॉर्निंग। हो गया यहां तक। अब हम लोग आ जाते हैं इतिहास पे, हिस्ट्री पे। तो जिलों का गठन देखना है तो एक काम करते हैं यार, इस पूरे संभाग में जिलों का गठन जो है ना मैं एक साथ आप लोग को बता देता हूं और फिर अपन देखते हैं। तो सबसे पहले हमें ना एक वर्ष याद रखना है, एक ईयर याद रखना है, 1861, 1860। 1861 वो वर्ष था जिसमें दो जिलों का निर्माण होता है, एक था रायपुर, दूसरा था बिलासपुर। अभी हम बिलासपुर की पढ़ाई कर रहे हैं तो बिलासपुर को देखते हैं। तो मान लेते हैं ये हमारा बिलासपुर जिला था जो कि 1861 में बना। आपके मन में ना एक क्वेश्चन ये आना चाहिए था कि ऐसा क्यों हुआ कि बिलासपुर और रायपुर को जिला बनाया गया। तो अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई तो क्रांति तो शांत हो गई, ब्रिटिशर्स ने यह सोचा कि भारत में अभी भी कई ऐसी जगह है जहां पर उनकी पकड़ उतनी अच्छी नहीं है एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसलिए इन्होंने क्या किया, एक प्रांत का गठन किया जिसका नाम था मध्य प्रांत, सेंट्रल प्रोविंस। और सेंट्रल प्रोविंस में क्या किया, जिलों का गठन किया। और इसी क्रम में बिलासपुर और रायपुर 1861 में क्या हुए, डिस्ट्रिक्ट बने। ठीक है, अब मन में आ रहा होगा सर संबलपुर बना था, नहीं बता रहे हो, संबलपुर तो उड़ीसा में है जी, उड़ीसा पीएससी पढ़ा नहीं रहा हूं, काहे टेंशन लेते हो तुम लोग, cgpsc है तो रायपुर और बिलासपुर दो तो ध्यान रखना। ठीक है, तो रायपुर बिलासपुर 1861 में डिस्ट्रिक्ट बने, जिसमें रायपुर को भी नहीं अपन देखते हैं, अपन किसको देखते हैं, सिर्फ और सिर्फ बिलासपुर को। ठीक है भाई, समय आगे बढ़ा और क्या हुआ तो आपको पता है, मैं बता चुका हूं कि 1948, 1948 में बगल में एक और जिला बना, नाम क्या था इसका, रायगढ़। तत्काल ध्यान में आना चाहिए, ऊपर जशपुर था, फिर उदयपुर रियासत, रायगढ़ रियासत, और कौन सी रियासत थी, उदयपुर रियासत, सॉरी सारंगढ़ रियासत। तो जशपुर, उदयपुर, रायगढ़, सारंगढ़, इसको मिलाकर रायगढ़ को बनाया गया था 1948 में डिस्ट्रिक्ट, और 1861 में क्या बना था, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट बना। ठीक है, समय आगे बढ़ा और समय आगे बढ़ के हम पहुंच जाते हैं वर्ष 1998, 1998 पे। तो ये अपना जो बिलासपुर था ना, ये तो ऐसा था, कोई दिक्कत नहीं है।
आगे क्या होता है पता है, ये अपना जो रायगढ़ था आर लिख देता हूं और ये बिलासपुर का बी लिख देता हूं। इससे कटकर क्या अलग हो गया, जशपुर सेपरेट हो गया। काम करता हूं इसको ना मैं एक अलग सा कलर ले लेता हूं। तो ये क्या हुआ, रायगढ़ से ऊपर का हिस्सा कटा 1998 में, नाम क्या पड़ा इसका, जशपुर। और बिलासपुर से इसका पूर्वी भाग काटा गया, ऊपर नीचे दो जिले बने, ऊपर कोरबा, नीचे जांजगीर। समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा, एक और चीज ध्यान रखना, इस बीच ना वर्ष था 1956, बिलासपुर क्या बन चुका था, संभाग या डिवीजन। बिलासपुर क्या बन चुका था, संभाग। 1956 में बिलासपुर क्या बन चुका था, संभाग भी बन चुका था। ठीक है, तो अब जरा मैप कैसे हो गया देखें, तो मैप ऐसा हो चुका था, ये अपना रायगढ़, ये कोरबा, जांजगीर, चांपा, बिलासपुर। ठीक है, वर्ष आता है 2012, 2012। क्या होता है, तो पश्चिमी भाग को काट के सेपरेट जिला बनाया जाता है मुंगेली। क्या बना, मुंगेली। किसको काट के, बिलासपुर को काट के। तो बिलासपुर को काट के सेपरेट जिला बना क्या, मुंगेली। अच्छी बात है। समय फिर आगे बढ़ता है, हम लोग पहुंच जाते हैं वर्ष 2020। मैप कैसा था इस समय, तो मुंगेली बन चुका था, ये बिलासपुर था, ये मुंगेली, बिलासपुर, कोरबा, जांजगीर चांपा और ये रायगढ़। अब क्या हुआ पता है, 2020 में बिलासपुर के उत्तरी भाग को काटा गया और एक डिस्ट्रिक्ट बना गौरेला पेंड्रा मरवाही। 2020 में क्या किया गया, बिलासपुर के नॉर्दर्न सेक्शन को काटा गया। क्या बना, गौरेला पेंड्रा मरवाही। क्या कमेंट आया है, रोहित यूपीएससी मेंस दिया था, नहीं हुआ तो मतलब इंडियन जीएस अगर आपका कवर्ड है 50 दिन में CG-GS किया जा सकता है। सर ब्लैंक मैप ही प्रोवाइड करा दीजिएगा, बिल्कुल करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ब्लैंक मैप भी दे देंगे, समस्या कोई बात ही नहीं है। ठीक है, चलो अब यहां तक हुआ। फाइनली जिला गठन के क्रम में लास्ट 2022, 2022 क्या किया गया जी, तो पहले मैं आपको देख लेते हैं फिर समझते हैं क्या किया गया। अब देखना क्या हुआ। मुंगेली था, गौरेला पेंड्रा मरवाही था, बिलासपुर था, कोरबा था, जांजगीर चांपा था और ये रायगढ़, इतना तो बन गया था। 2022, 2022 में क्या किया गया, तो ये जो अपना जांजगीर चांपा है ना, उसके ईस्टर्न भाग को, पूर्वी भाग को काट के शक्ति बनाया गया। रायगढ़ के दक्षिण से लिया गया कौन सा हिस्सा, तो सारंगढ़ वाला, और बलौदा बाजार डिस्ट्रिक्ट जो है ना, उससे लिया गया बिलाईगढ़ वाला हिस्सा, और डिस्ट्रिक्ट बन गया सारंगढ़ बिलाईगढ़। तो ध्यान रखना सारंगढ़ बिलाईगढ़ ये जो डिस्ट्रिक्ट है अपना, इसमें सारंगढ़ लिया गया है रायगढ़ से, बिलाईगढ़ लिया गया है बलौदा बाजार भाटापारा डिस्ट्रिक्ट से। समझ में आया कि नहीं आया? तो इस प्रकार फाइनली आज का ये जो बिलासपुर संभाग है ऐसा बन गया, जिला गठन खत्म हो गया। ठीक है, तो यहां तक क्या होता है अपना जिला गठन खत्म। तो हम इससे क्या समझे, तो हम इससे ये समझे कि भैया अपना ये जो गौरेला पेंड्रा मरवाही डिस्ट्रिक्ट है, इसका गठन या फॉर्मेशन 2020 में हुआ,
याद रखिएगा।
और इसका मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट क्या था, ये भिलाई स्टील प्लांट नहीं है, बिलासपुर है। क्या था? बिलासपुर। ठीक है भाई, अब देखिएगा ऐतिहासिक दृष्टिकोण से किसी महत्वपूर्ण स्थल की, कोई हिस्टोरिकल लोकेशन की मैं बात करूं ना, तो मरवाही जो है इसके दक्षिण की तरफ, साउथ की तरफ आप आएंगे ना, आपको मिलेगा धनपुर।
तो
क्या मिलेगा? धनपुर। धनपुर के बारे में भी बता देता हूं आप लोगों को, के लिए मेरे को अलग से स्लाइड लेना पड़ेगा। हाँ चलो यहां लिख देता हूं। देखिए इतिहास को जब हम बांटेंगे ना, तो एक काल होता है इतिहास का जिसको बोलते हैं प्राग ऐतिहासिक काल, इसे क्या बोल देते हैं और पाषाण काल, इंग्लिश में कह लो इसे स्टोन एज एकदम कॉमन लैंग्वेज में, और टेक्निकली कहना है तो ये प्री हिस्ट्री का पार्ट है। इसका पार्ट है प्री हिस्ट्री का। अब समझना, प्री हिस्ट्री या प्राग ऐतिहासिक काल क्या है? तो ये इतिहास का वो काल है जिस समय किसी भी प्रकार की लिपि लिखने का तरीका या स्क्रिप्ट, इसका विकास नहीं हुआ। समझ गए? तो प्री हिस्ट्री या प्राग ऐतिहासिक काल इतिहास का वो समय है जिसमें किसी भी प्रकार की लिपि का विकास नहीं हुआ था, कोई स्क्रिप्ट डेवलप्ड नहीं थी। समझ गए? नेक्स्ट ध्यान रखना, चूंकि इस समय मानव औजारों के रूप में, टूल्स के रूप में पत्थरों का इस्तेमाल करता था, और पत्थर के लिए शब्द है पाषाण, इसीलिए इसको क्या कहा गया? पाषाण काल। इंग्लिश में स्टोन्स का यूज किया टूल्स के लिए, इसलिए स्टोन एज। समझ में आया कि नहीं आया? इतिहास में और डिटेल में देखेंगे। इसे ना चार भागों में डिवाइड किया गया है, ठीक है। क्या क्या है? पूर्व पाषाण काल, फिर है मध्य पाषाण काल, फिर है उत्तर पाषाण काल, फिर है नव पाषाण काल। पूर्व, मध्य, उत्तर, नव। इंग्लिश में यह है पेलियोलिथिक एज। एज लिखने के लिए थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, पेलियोलिथिक। फिर ये है मीजोलिथिक एज, ये अपना है पोस्ट मीजोलिथिक एज, ये अपना है neolithic age. Palaeo, meso, post meso और नियो। सच्चाई ये है कि जब आप भारत में इसको पढ़ोगे ना तो पूर्व, मध्य और नव मिलेगा, उत्तर तो मिलवे नहीं करेगा। उत्तर सिर्फ छत्तीसगढ़िया लोग के पास है, इसीलिए इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन कहीं नहीं मिलेगा। तो मीजो के बाद आया, इसलिए पोस्ट मीजो मान लेते हैं। समझ गए? ऐसा मान लेते हैं। तो उत्तर पाषाण काल इसी से संबंधित है ये स्थल धनपुर। समझ में आया कि नहीं आया? यहां से कुछ कुछ शैल चित्र, रॉक आर्ट हमको मिले हैं। समझ में आया? तो धनपुर के बारे में ध्यान रखना, किससे संबंधित है? उत्तर पाषाण काल से, पोस्ट मीजोलिथिक एज से संबंधित है। और यहाँ पे क्या मिले हैं? शैलचित्र, रॉक आर्ट। डन। तो इतिहास का ये सेक्शन यहाँ पर खत्म। अब हम लोग किस पर आ जाते हैं यार? हम लोग आ जाते हैं भूगोल पर, ज्योग्राफी पर। येलो कलर से लिखते हैं। अच्छा, यहां पर अगर मैं बात करूं चट्टान की या रॉक्स की, तो मिलते हैं कड़प्पा। अभी कड़प्पा चट्टान पहली बार सुन रहे होगे, क्या है कड़प्पा? तो ध्यान रखना, लगभग ये जो चट्टान है इनका निर्माण फॉर्मेशन 230 से सत्तावन करोड़ ईयर्स अगो, 230 से 57 करोड़ ईयर्स अगो इनका फॉर्मेशन हुआ है। कैसे रॉक्स हैं पता है? अवसादी हैं, सेडिमेंट्री हैं, अवसादी या सेडिमेंट्री टाइप के रॉक हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट आप इनके बारे में ध्यान रखना कि इनमें से जो प्रमुख खनिज मिनरल प्राप्त होता है वो क्या है? एक है चूना पत्थर, अंग्रेजी में बोलते हैं लाइमस्टोन। दूसरा है डोलोमाइट, अंग्रेजी में भी इसे डोलोमाइट ही बोलते हैं। तो चूना पत्थर और डोलोमाइट, लाइमस्टोन और डोलोमाइट, ये मिलता है जहां पर कड़प्पा रॉक्स होंगे। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि जहां कड़प्पा है वहां दोनों मिनरल्स ही मिले। कई बार ऐसा होता है कि सिर्फ लाइमस्टोन मिलता है, कई बार ऐसा होता है सिर्फ डोलोमाइट मिलता है, कई बार ऐसा होता है दोनों मिलते हैं, कई बार ऐसा होता है दोनों नहीं मिलते हैं। अब नहीं मिलने का एग्जाम्पल है ये गौरेला पेंड्रा मरवाही। यहां पर कड़प्पा रॉक्स का एक्सटेंशन है, विस्तार है, बट ऐसा कोई महत्वपूर्ण खनिज भंडार, मिनरल रिजर्व इस जिले में नहीं है, ठीक है। तो फिर से बता दूं, कड़प्पा रॉक्स यहां पर है बट मिनरल रिजर्व्स यहां पर नहीं है। कौन कौन से मिनरल्स मिल जाएंगे? तो लाइमस्टोन और डोलोमाइट मिलते हैं जहां पर कड़प्पा रॉक्स होते हैं वहां पर। अच्छा, एक बात और ध्यान रखना, इन रॉक्स का नाम कड़प्पा क्यों पड़ा है पता है? क्योंकि पहली बार इनको आंध्र प्रदेश के कड़प्पा डिस्ट्रिक्ट में देखा गया था, तो कड़प्पा में देखे से नाम रख दिए कड़प्पा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद अगला जो पॉइंट हम देखते हैं वो है क्या? पर्वत या हिल। तो ना इस जिले में हमको दो हिल्स दिख जाएंगे। एक ये जो अपना हेडक्वार्टर्स है इसके थोड़ा ईस्ट की तरफ, और एक बिल्कुल ये कोरबा से लगा हुआ, ठीक है। क्या क्या नाम है? तो नाम मैं यहां पर तो ब्लू से लिख देता हूं ताकि आप लोग समझें, और बाहर येलो कलर से लिख दूंगा। ये खोडरी खोंगसरा है और ये बेसिकली है आपका पलमा, ठीक है। क्या क्या है? तो दो पर्वत दिख रहा है, एक का नाम खोडरी खोंगसरा और दूसरे का नाम है पलमा। पलमा का हाइट भी याद रखना, अप्रोक्सीमेटली दस अस्सी मीटर। क्या हाइट याद रखोगे पलमा का? दस अस्सी। कैसे याद रखोगे? तो एच डी दस अस्सी रेजोल्यूशन, तो पलमा का फोटो खींचना है एच डी में, ठीक है। Yogi ji good morning. Mahi sir, Dhara GS office का कांटेक्ट नंबर मिल सकता है? हाँ नंबर मिल सकता है यार, अब तुम मेरे को एक तो काम तैयार दिए, अब मेरे एक नंबर लिखना पड़ेगा। उससे पहले एक काम करता हूँ ना, मेरा ही नंबर लिख देता हूँ मैं, मेरे को फोन कर लेना, फिर मैं कर दूंगा जो भी। हाँ ये देखो क्या क्या बटन दब गया, चलो मेरा ही लिख दिया हूँ, मेरे को फोन कर लेना, मैं ऑफिस का नंबर निकालूंगा लिखूंगा बहुत टाइम हो जाएगा। तो पर्वत यहाँ पर दो है, एक खोडरी खोंगसरा, दूसरा पलमा। पलमा का हाइट क्या है? दस अस्सी मीटर। पर्वत रिवर के बाद अगला जो पॉइंट हम देखते थे वो क्या देखते थे जी? नदी। तो क्या किसी विशेष नदी का यहां से उद्गम है, ओरिजिन है? तो बिल्कुल है। खोडरी खोंगसरा से निकलकर दक्षिण की तरफ, साउथ की तरफ,
नहीं होगा, इस कारण से हमको अर्बनाइजेशन के लिए बड़े सिटी की तरफ।
क्या नाम है? अरपा। ठीक है, दिख रहा है क्या ब्लू? एक बार मेरे को देखने दो। दिख रहा है, दिख रहा है। तो नदी अरपा, उद्गम खोडरी खोंगसरा, जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही। अब अच्छे से देखना। हाँ, अगला जो पॉइंट है वो है जलप्रपात, वाटरफॉल। तो इस जिले में क्या कोई जलप्रपात है? बिल्कुल है। ये कोरबास लगा हुआ एक जलप्रपात, वाटरफॉल, जिसका नाम क्या है? झोझा। क्या नाम है वाटरफॉल का? झोझा। झोझा एक लोकल स्ट्रीम, स्थानीय सरिता पर बना हुआ वाटरफॉल है। मतलब बारिश के समय खूब पानी रहता है, बाद में फिर दिक्कत हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट, नदी देखी, जलप्रपात देख लिया, झोझा। आगे अगर अपन देखें ना तो ध्यान रखना, वाटरफॉल के बाद नदी के ऊपर प्रोजेक्ट या परियोजना, तो भैया इस जिले में नदी के ऊपर कोई ऐसी विशेष परियोजना या प्रोजेक्ट नहीं है। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो कोई इंडस्ट्रियल एरिया और इंडस्ट्री, तो औद्योगिक पार्क जरूर इस जिले में है, जिसका नाम क्या है? तो रानी दुर्गावती, और इसे अंजनी के नाम से भी जाना जाता है। ये इंडस्ट्रियल एरिया है, लेकिन ऐसा कहो कि कोई बहुत महत्वपूर्ण टाइप का इंडस्ट्री हो यहां पर तो बिल्कुल भी नहीं है। तो इंडस्ट्रियल एरिया देख लिए, फिर क्या देख लिए, इंडस्ट्री। लास्ट में क्या बचा, national park, wild life sanctuary. तो भैया इस जिले में कोई national park, wild life sanctuary नहीं है, मतलब ज्योग्राफी वाला पॉइंट यहां पर क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। अब हम लोग लास्ट में क्या आ जाते हैं, तो जनजाति पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म पे। ये एकदम चटक लाल से लिख दूं क्या, कौन से कलर से लिखूं ये, मेरे को कलर समझ नहीं आता है, डार्क ग्रीन से लिखता हूं जी। हाँ, तो जनजाति यहां पर है बैगा। कौन सी जनजाति है? बैगा। ठीक है, जनजाति है कौन सी? बैगा। अभी कल ही मैं आप लोग को विशेष पिछड़ी जनजाति बताया था, उसमें बैगा बताया था। ठीक है, पर्यटन टूरिज्म की बात करोगे तो ध्यान रखना, ये जो डिस्ट्रिक्ट है ना, इसमें बिल्कुल मध्य प्रदेश के बॉर्डर के पास एक मंदिर है जो कि है ज्वालेश्वर महादेव का। किसका है? ज्वालेश्वर महादेव। ठीक है, फिर मरवाही के नॉर्थ वेस्ट की तरफ आओगे आपको मिलेगा शिवघाट मनौरा। अभी क्या है शिवघाट मनौरा, ध्यान रखना, गांव है मनौरा नाम का, एक छोटी सी स्थानीय नदी है वहां पर जिसका नाम सोन है। ये वो वाली सोन नदी नहीं है जो कि कहां से निकलती है, अमरकंटक से, बिल्कुल नहीं है वो। एक छोटी सी स्थानीय सरिता है जिसको सोन बोलते हैं वहां पर। तो मनोरा गांव में उस सरिता के ऊपर एक ठो घाट है जिसको बोलते हैं शिवघाट। तो शिवघाट मनोरा ज्वालेश्वर महादेव। ठीक है, और इसके बाद ये जो अरपा देख रहे हैं ना, अरपा के ईस्ट पूर्व की तरफ आपको मिल जाएगा लक्ष्मण धारा। अब ये जो लक्ष्मण धारा है बढ़िया है, पानी की धारा है, लगभग लगभग साल भर इसमें पानी रहता है, लोग जाके यहाँ पर पिकनिक मनाते हैं। समझ गए? तो इसी के साथ ये गौरेला पेंड्रा मरवाही अपना जो डिस्ट्रिक्ट है ना, ये फिनिश हो जाता है। कमेंट करके मेरे को बताओ समझ में आया कि नहीं आया प्रॉपरली, उसके बाद फिर अपन आगे बढ़ते हैं। हम्म, चलो आगे बढ़े, अगला डिस्ट्रिक्ट आते हैं, क्या है? मुंगेली। मुंगेली के मैप को इंपोर्ट किया जाए।
ये अपना मुंगेली जिला दिख गया। शुरू करें, चलो भाई। सबसे पहले ध्यान रखना, ये जो मुंगेली है ना, इसको अपन लोकेट कर लेते हैं, आसपास के क्या देख लेते हैं, पड़ोसियों को। तो इसके कॉर्नर कॉर्नर से लाइंस लो, तो एक कॉर्नर ये हुआ, फिर एक कॉर्नर ये हुआ, एक कॉर्नर ये हो गया, फिर एक कॉर्नर यहां है, एक कॉर्नर यहां है। एक एक्स्ट्रा याद रखना, उत्तर पूर्व से नॉर्थ ईस्ट से एक लाइन लेनी है। तो मैंने क्या बोला, इसका जितना कॉर्नर दिख रहा है सबसे लाइन ले लो, एक नॉर्थ ईस्ट से एक्स्ट्रा ले लेना। अब नाम क्या क्या है, तो दक्षिण की तरफ से शुरू करते हैं। इसके दक्षिण की तरफ आपको मिलेगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट, मिलने वाला है बेमेतरा, साउथ की तरफ। अब क्लॉकवाइज घूमेंगे, यहां से <laughs> यहां तक आप जो देख रहे हैं ना, ये हमारा डिस्ट्रिक्ट है कबीर धाम। कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? कबीर धाम। ये छोटा सा हिस्सा एमपी से बॉर्डर करेगा, यहां से यहां तक गौरेला पेंड्रा मरवाही से, यहां से यहां तक ये बॉर्डर करता है किसके साथ? बिलासपुर के साथ। फाइनली ये छोटा सा हिस्सा बॉर्डर करता है बलौदाबाजार भाटपारा डिस्ट्रिक्ट के साथ। क्लियर है? तो क्या क्या देखें, साउथ में बेमेतरा है, क्लॉकवाइज घूमोगे तो कबीरधाम, मध्य प्रदेश, गौरेला पेंड्रा मरवाही, बिलासपुर, नीचे बलौदाबाजार भाटापारा। तो हो गया यहां पर लोकेशन किसका, मुंगेली का कंप्लीट। पहले पॉइंट पर आते हैं क्या, प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन में सबसे पहले क्या करोगे यार, ब्लॉक, विकास खंड। तो विकास खंड में सबसे पहला विकास खंड है आपका लोरमी। कौन सा विकास खंड है, ब्लॉक है लोरमी। अब आ जाइए नीचे, तो अगला विकास खंड जो कि डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर भी है, मुख्यालय भी है, इसलिए इसको मैंने बॉक्स में बनाया है। नाम है इसका मुंगेली। तो लोरमी, मुंगेली। लास्ट में नीचे दक्षिण की तरफ तीसरा विकास खंड है पथरिया। लोरमी, मुंगेली, पथरिया, समझ गए? तो ये तीन ब्लॉक हो गए। हेडक्वार्टर्स क्या दिख रहा है, मुंगेली, टेंशन फ्री। तीसरा पॉइंट क्या था, नेशनल हाईवे। तो नेशनल हाईवे आपको याद होना चाहिए, पौड़ी से निकलकर मुंगेली क्रॉस करते हुए बिलासपुर की तरफ पहुंचा था कौन, नेशनल हाईवे नंबर 130 ए। समझ गए? तो Lormi, Mungeli, Pathariya, national highway number 130 A.
इसके बाद अगला पॉइंट क्या देखा जाएगा, विधानसभा। तो विधानसभा के लिए एक मैप और लेना पड़ेगा यार मुझे, तो ये आ जाओ भैया, कहाँ गया मुंगेली, हाँ मुंगेली का मैप है, ये ले लेते हैं। अब इसमें विधानसभा देखो, यहां पर ना आपको लगभग लगभग तीन विधानसभा दिख जाएगी। पहली एक है लोरमी, फिर मुंगेली। ये जो नीचे का हिस्सा है ना, ये असल में विस्तार है, एक्सटेंशन है बिल्हा विधानसभा का। कौन से विधानसभा का? बिल्हा। बिल्हा विधानसभा का विस्तार, एक्सटेंशन न सिर्फ हमको बिलासपुर में दिखता है बल्कि मुंगेली में भी दिखता है। समझे कि नहीं समझे? तो ये अपना क्या है, विधानसभा। तो विधानसभा लोरमी, मुंगेली और बिल्हा का विस्तार, एक्सटेंशन। लोरमी, लोरमी से विधायक कौन है? श्री अरुण, श्री अरुण साव डिप्टी सीएम है। पार्टी इनकी क्या है? भारतीय जनता पार्टी। प्रमुख विभाग जो इनके पास हैं, पीडब्ल्यूडी लोक निर्माण विभाग, पीएचई लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग। समझ में आया? ये विभाग इनके पास है प्रमुख विभागों में से। और बेसिकली मैंने क्या बताया, डिप्टी सीएम है। तो लोरमी है, मुंगेली है और क्या है, बिल्हा विधानसभा। ठीक है, डन। क्या इस जिले में कोई नगर निगम है? नहीं है। ठीक है, तो नगर निगम नहीं है। अब इतिहास पर आते हैं। जिले का गठन, फॉर्मेशन का वर्ष देख लो, याद आया 2012। और उसके बाद मैंने बताया था इसका मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट, तो किससे काट के बना था? बिलासपुर से। किससे काट के बना था? बिलासपुर से। तो बिलासपुर से काट के बना है। गठन कब हुआ है? वर्ष 2012, 2012 में। I hope यहां तक आप लोग समझ गए। अब इसके बाद यहां पर एक पुरातात्विक स्थल है, आर्कियोलॉजिकल साइट है, नाम है इसका मतकू द्वीप। ठीक है, द्वीप है, टापू है, आइलैंड है। अब यहां कोई समुद्र तो है नहीं, तो कैसा टापू? तो यह है अपना नदी के ऊपर द्वीप। किसके ऊपर द्वीप है? नदी के ऊपर। मतलब इंग्लिश में बोलोगे तो ये रिवर आइलैंड है। तो नदी के ऊपर द्वीप है, रिवर के ऊपर आइलैंड है, रिवर आइलैंड। तो कोई नदी होगी, तो नदी कौन सी है?
शिवनाथ। ठीक है, कौन सी नदी है? शिवनाथ। अब ये बेसिकली इसका नाम मदकू द्वीप क्यों है, तो ऐसा कहते हैं एक ऋषि थे मांडुक्य ऋषि, समझ में आया, उन्होंने मुंडक उपनिषद जो है यहां पर लिखा था और उसी से इस जगह का नाम क्या पड़ा? मदकू द्वीप। समझ में आया, मुंडक उपनिषद लिखा किसने? मांडुक्य ऋषि ने, इसलिए नाम पड़ा। अच्छा, पुरातत्व के दृष्टिकोण से, आर्कियोलॉजी के दृष्टिकोण से देखोगे तो यहां पर क्या क्या है, तो यहां से ना शिव मंदिर मिले हैं। क्या मिले हैं? शिव मंदिर। इसके अलावा महिषासुर मर्दिनी, इनकी मूर्ति मिली है। समझ में आया, महिषासुर मर्दिनी, इनकी क्या मिली है? मूर्ति मिली है। इसके अलावा कुछ कॉइन्स भी मिले हैं, सिक्के। इनके मिले हैं पता है? कलचुरियों के। किसके कॉइन्स मिले हैं? कलचुरियों के। तो मदकू द्वीप रिवर आइलैंड है शिवनाथ नदी के ऊपर। आर्कियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से यहां से शिव मंदिर है। उसके अलावा महिषासुर मर्दिनी की एक मूर्ति मिली है, कॉइन्स मिले हैं, सिक्के मिले हैं, किसके? कलचुरियों के। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए इसी मदकू द्वीप में क्या लगता है? मसीही मेला। क्या लगता है? मसीही मेला। कब लगता है पता है? फरवरी के महीने में। तो याद रखना, जब हम लोग प्री देने जाते हैं तब ये लोग मेला मनाते हैं। जब हम लोग प्री देने जाते हैं तो ये लोग क्या करते हैं? मेला मनाते हैं। डन। अब इसके लोकेशन को जरा समझो। ये बिल्कुल बॉर्डर पर है, यहां पर नीचे क्या नाम है? मदकू द्वीप। ठीक है, अब मदकू द्वीप नदी के ऊपर था तो नदी भी बनाना पड़ेगा ना जी, तो नदी भी बना देते हैं। चलो तो नदी बना देते हैं। असल में ये जो नदी है ना, ये बिल्कुल बेमेतरा वाला बॉर्डर पकड़कर आती है और मुंगेली की दक्षिणी सीमा बनाती है, और उसके बाद आगे ये जो बॉर्डर है बड़ौदा बाजार और बिलासपुर के बीच में, इस पर फ्लो होने लगती है। नाम है इस नदी का शिवनाथ। समझ में आया? डायरेक्शन ऑफ फ्लो कैसा है? ऐसा, इस तरीके से इधर जा रही है। सर समझ में नहीं आया पूरा, याद हो गया, ये मैं भी नहीं समझ पा रहा हूं क्या लिखे हो। आपका टेलीग्राम चैनल है? हाँ टेलीग्राम चैनल भी है, ठीक है।
भावना जी आप क्या लिखे हो ना, ये थोड़ा सा मैं भी नहीं समझ पा रहा हूँ। सर, सर समझ में नहीं आया, पूरा याद हो गया। अच्छा ऐसे सेंस में बोल रहे हो, ठीक है चलो ठीक है। मैं क्या बोलोगे, मैं अपने धुन में मस्त रहता हूँ, पढ़ाता हूँ, पूरा दिमाग इधर ही चलता रहता है। चलिए कोई बात नहीं, तो इतिहास यहाँ पर खत्म करते हैं। इतिहास में मदकू द्वीप याद रखना है। इसके बाद क्या है पता है, इसके बाद बेसिकली तुम्हारा भी सॉल्व कर देता हूं। कौशल तुम एक काम करना, ऊपर ना मेरा नंबर देख रखा हूँ ट्रिपल सेवन वाला, उसी नंबर पर ना हेलो भेज देना, मैं तुमको टेलीग्राम से जुड़वा दूंगा, ठीक है। और बाकी जिसको जिसको जुड़ना है उसी में हेलो भेज देना, अपना नाम लिख देना, करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब आते हैं किस पे, भूगोल पे, ज्योग्राफी पे। तो देखिएगा ज्योग्राफी की अगर मैं बात करूंगा तो सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, चट्टान या रॉक। बहुत मोटा लिखा रहा है, पतला कर लेते हैं। इस जिले में जो चट्टान मिलने वाला है उसका नाम है क्या, कड़प्पा। सुनो ना, ये कड़प्पा है ना, इसको कटप्पा मत कर देना, बाहुबली कटप्पा, कटप्पा नहीं है, कड़प्पा है, समझे, कड़प्पा। अच्छा, क्या इस जिले में कोई खनिज है? बिल्कुल है। क्या है? चूना पत्थर है, बोले तो लाइम स्टोन है। तो कड़प्पा है, चूना पत्थर या लाइमस्टोन, उसमें से खनिज है, मिनरल है। तो ये रॉक है और ये मिनरल है। भंडारण रिजर्व्स बताता हूं, तो भखूरीडी, खमारडी, फिर है सोनपुरी, फिर है चेरहा, बुंदेली, फिर है छटन। तो भंडारण रिजर्व क्या है? भखुरडी, खमारडी, सोनपुरी, चेरहा, बुंदेली और छटन, ये रिजर्व्स हैं, भंडारण है किसके? खनिज के। कौन से खनिज के? लाइमस्टोन के, ठीक है। कौन से जिले में? मुंगेली जिले। अच्छा, पर्वतों की बात करोगे तो ध्यान रखना, ये जो जिला है ना, इसके उत्तरी भाग में, ये नॉर्दर्न पार्ट में हमको ना एम लिख रहा हूं तो मैकल पर्वतों का विस्तार दिखेगा, ठीक। कौन सा पर्वत दिखेगा? मैकल। मैकल असल में सतपुड़ा का पूर्वी विस्तार है, समझ में आया? मैकल किसका है? सतपुड़ा पर्वतों का पूर्वी विस्तार है। <coughs> क्लियर है? ये हो गया। अच्छा, पर्वतों के बाद अगर नदियों की बात करें तो ध्यान रखना, ये जो अपना डिस्ट्रिक्ट है ना, इस डिस्ट्रिक्ट से एक पर्टिकुलर रिवर ओरिजिनेट होती है। मैकल पर्वतों में सिहावल सागर से निकलकर इस जिले की पूर्वी सीमा बनाती है, ईस्टर्न बॉर्डर बनाती है, और जाकर किसमें मिल जाती है? शिवनाथ में। इस नदी का नाम क्या है? तो नदी का नाम है मनियारी। तो मनियारी बॉर्डर क्रिएट करती है मुंगेली का बिलासपुर के साथ, समझ गए? तो सिहावल सागर से क्या लेना ओरिजिन इसका, थोड़ा सा पतला करके लिख देता हूं, ओरिजिन लेना इसका सिहावल सागर। तो ये जो सिहावल सागर है ना, यहां से ओरिजिनेट होती है मनियारी, आगे चल के बॉर्डर क्रिएट करती है बिलासपुर का मुंगेली के साथ। एक बात और ध्यान रखना, कबीरधाम डिस्ट्रिक्ट से एक नदी निकलती है जिसका नाम है आगर, डैश से बना रहा हूं, और ये जो आगर है ना, ये आकर मिलती है किस पे पता है? मनियारी पे। क्या नाम है? आगर। आगर का उद्गम ओरिजिन किससे है? कबीरधाम डिस्ट्रिक्ट से। आगर नदी के तट पर ही शहर मुंगेली है, तो जो शहर मुंगेली है वो किसके तट पर है? आगर रिवर। क्या कमेंट आया? चलो ठीक है, हो गया यहां तक, डन। चलो और भाई, तो नदी देख लिए। अच्छा, नदियों के बाद, रिवर्स के बाद क्या कोई बहुत इंपॉर्टेंट टाइप का वाटरफॉल या जलप्रपात इस जिले में है? तो मुंगेली जिले में ऐसा कोई बहुत विशेष जलप्रपात नहीं है। क्या नदी के ऊपर कोई परियोजना या प्रोजेक्ट है? तो बिल्कुल है। ध्यान रखना, लोरमी के और नॉर्थ की तरफ ये जो नदी है मनियारी, इसी के ऊपर है खुड़िया बांध। खुड़िया बांध, खुड़िया डैम भी बोलते हैं इसको, ठीक है। क्यों बोलते हैं? क्योंकि खुड़िया गांव में है, तो खुड़िया गांव में इसलिए खुड़िया डैम, ठीक है। इसका नामकरण किया गया है किसके नाम से? तो राजीव गांधी। तो इसी क्या बोलते हैं? राजीव गांधी परियोजना या राजीव गांधी प्रोजेक्ट भी बोलते हैं किसको? खुड़िया डैम को। कौन सी नदी के ऊपर है? मनियारी रिवर के ऊपर, ठीक है। तो हमने नदी देख लिया, जलप्रपात नहीं है, डैम देख लिया। औद्योगिक क्षेत्र, इंडस्ट्रियल एरिया की बात करोगे तो औद्योगिक क्षेत्र यहां पर क्या है? खमरिया। लेकिन क्या कोई इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री यहां पर है? तो नहीं, इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री नहीं है। इंडस्ट्रियल एरिया कहोगे तो क्या है? खमरिया, ठीक है। हो गया यहां तक। अब इसके बाद finally last national park wild life sanctuary. तो इसके लिए ध्यान रखना, ये जो डिस्ट्रिक्ट है अपना कौन सा?
मुंगेली। यहां पर आपको दो चीजें मिलेंगी, एक मिलेगा बायोस्फीयर रिजर्व, एक मिलेगा वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी। ठीक है, बायोस्फीयर रिजर्व और वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी अच्छे से ध्यान रखना, इंटरमिक्स मत कर देना। बायोस्फीयर रिजर्व जो है ना, इसका नाम है अमरकंटक अचानक मार। क्या है? अमरकंटक अचानक मार। ठीक है, वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी जो है इसका नाम है अचानक। समझ में आया? तो वन्य जीव अभ्यारण्य अचानक मार, बायोस्फीयर रिजर्व अमरकंटक अचानक मार। तो पहले अमरकंटक अचानक मार के बारे में बताता हूं। अमरकंटक अचानक मार कब बना है? 2005 में। बायोस्फीयर रिजर्व कब बना? 2005। इंडिया के कौन से नंबर का है? फोर्टीन्थ नंबर का बायोस्फीयर रिजर्व है। इंडिया के फोर्टीन्थ नंबर का बायोस्फीयर रिजर्व है। कब बना है? 2005 में। इसका एरिया, क्षेत्रफल कितना है? तो याद रखना अड़तीस पैंतीस स्क्वायर किलोमीटर्स, 3835 स्क्वायर किलोमीटर्स। अब देख के समझ जाओ, अमरकंटक अचानक मार, अचानक मार बोले तो छत्तीसगढ़, अमरकंटक बोले तो एमपी, मतलब इसका एरिया दोनों जगह फैला है। तो इस अड़तीस पैंतीस में से छत्तीसगढ़ में कितना आता है? छब्बीस दस स्क्वायर किलोमीटर। समझ में आया? तो टोटल एरिया अड़तीस पैंतीस, इसमें से छब्बीस दस स्क्वायर किलोमीटर किसमें आता है? छत्तीसगढ़ में आता है। I hope आप <laughs> एक सेकेंड सॉरी, I hope आप लोग यहां तक समझ गए होंगे। इसके बाद ध्यान रखना, वर्ष था 2012, इसे यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में शामिल किया गया संरक्षण के लिए। तो 2012 में इसे मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम है यूनेस्को का, उसमें क्या किया गया है? शामिल किया गया है। किसको? अमरकंटक अचानक मार। ठीक है, अब अचानक मार वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी की अगर बात करोगे तो ये कब बना वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी? 1975। इसका एरिया तो बहुत इजी है याद रखना, देखना, हाँ, पांच को लिखना एक बार, फिर पांच को लिखना दूसरी बार, कितने बार लिख दिए? दो बार, तो ये इसका एरिया है 552 स्क्वायर किलोमीटर। समझ में आया? तो 1975 में अचानक मार वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी बना, एरिया है 552 स्क्वायर किलोमीटर्स। ध्यान रखना, वर्तमान में ये क्या है? एक टाइगर रिजर्व है छत्तीसगढ़ में। ठीक है, छत्तीसगढ़ में टाइगर रिजर्व कैसे याद रखोगे? I A S, Indravati Achanakmar Sita नदी उदंती। I A S, Indravati Achanakmar Sita नदी उदंती। तो सीता नदी और उदंती को मिला के एक साथ है, तो ये तीन है, चौथा प्रस्तावित है गुरु घासीदास।
क्लियर है कि नहीं है? तो यहां पर ज्योग्राफी वाला सेक्शन क्या हो जाता है इसका खत्म। हम लोग किस पर आ जाते हैं? जनजाति पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म। तो जनजाति की बात करें तो यहां पर हमें कौन सी जनजाति मिलेगी यार? बैगा। कौन सी जनजाति मिलेगी? बैगा। ठीक है, पर्यटन टूरिज्म, ध्यान रखना ये जो नदी है और ये जो हाईवे है दोनों के बीच में बनाना एक लोकेशन सेत गंगा। क्या बनाना? सेत गंगा। फिर ये नदी के किनारे बनाना रामगढ़, रामगढ़ लिख दिया मैं भी, और फिर हाईवे और नदी के बीच में बनाना हथनी कला। समझ गए? तो हाईवे और नदी के बीच में मुंगेली के वेस्ट की तरफ सेत गंगा, फिर नदी के किनारे रामगढ़, और हाईवे नदी के बीच में लेकिन मुंगेली की ईस्ट की तरफ हथनी कला। हथनी कला ये है, यहां पर क्या है तो अष्टभुजी दुर्गा मंदिर। क्या है? अष्टभुजी दुर्गा मंदिर। रामगढ़ में क्या है? गणेश्वर महादेव। रामगढ़ में क्या है? गणेश्वर महादेव। सेत गंगम क्या है? राम जानकी मंदिर। तो सेत गंगा राम जानकी मंदिर, रामगढ़ में गणेश्वर महादेव। रामगढ़ पर्वत नहीं है ये, समझ में आया? उटपुटांग मत कर देना। हथनी कला अष्टभुजी दुर्गा मंदिर। यहां पर खत्म हो जाता है हमारा कौन सा डिस्ट्रिक्ट? मुंगेली। अब मेरे को एक चीज बताओ, मुंगेली जिला समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, फटाक से बताओ, फिर मैं आगे बताऊंगा, जब तक मैं पानी पी लेता हूं। दो जन का यस सर आ गया, बाकी लोग बताओ और भैया तीन जन का यस सर आ गया। हाँ। जल्दी बताओ, फिर मेरे छुटकारा भी जल्दी मिलेगा, क्लास खत्म होगा ना, आगे पढ़ाऊंगा तो। हमारा जिला आएगा हाँ बिलासपुर। प्रफुल्ल, ऋषित समझ में आ गया बोल रहे हैं, और अग्नि, यस। चलो।
हम्म, मैं आपको बड़ा कर लिए हैं, जल्दी से बताओ जी, शुरू करेंगे फिर। समझ में आया नहीं आया? आ गया, चलो मीशू का भी आ गया, ठीक है चलो, भावना का भी यस सर। हाँ सेत गंगा मेला लगता है, मेला लगता है, मेला लगाएंगे, टेंशन मत लो तुम। मेला मड़ई पढ़ेंगे, कब पढ़ेंगे? जब अपन पढ़ेंगे आर्ट एंड कल्चर, ठीक है। अभी से ना बहुत ज़्यादा कंटेंट दूंगा तो भजभजा जाएगा दिमाग। वैसे मुझे इतना यकीन है कि अभी भी भजभजा ही रहा होगा, लेकिन और भजभजा जाएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए ये ना अपना बिलासपुर है। अब बिलासपुर के मैप पर अपन क्या करते हैं ना, लोकेशन को थोड़ा सा प्लॉट करते हैं। इसके लिए क्या करिएगा, इसके नॉर्थ की तरफ से उत्तर की तरफ से लीजिएगा दो लाइन। नॉर्थ की तरफ से कितनी लीजिएगा? दो। इसके ईस्ट से एक, साउथ से दो। समझ गए क्या देखे? नॉर्थ से दो, साउथ से दो, ईस्ट से एक। अब नाम लिख लेते हैं सबके। तो ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं बड़ौदा बाजार भाटापारा है। क्या है ये? बड़ौदा बाजार भाटापारा। अब क्या किया जाए, क्लॉकवाइज घूमा जाए। ये हिस्सा अपना क्या है? मुंगेली। ऊपर देखोगे गौरेला पेंड्रा मरवाही। फिर आगे बढ़ेंगे, ये हमारा कोरबा है। फिर ये हमारा क्या है? जांजगीर। और हमने क्या कर लिया, बिलासपुर के लोकेशन को प्लॉट कर लिया। कैसे? साउथ में बड़ौदा बाजार भाटापारा, इसके वेस्ट में मुंगेली, नॉर्थ में गौरेला पेंड्रा मरवाही, ईस्ट में ऊपर कोरबा, नीचे जांजगीर चांपा है। ठीक बात है। अब आगे बढ़ जाते हैं। पहला पॉइंट क्या है? प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन। चलो प्रशासन में सबसे पहले अपन क्या देखते हैं यार, विकासखंड, ब्लॉक। तो विकासखंड में सबसे पहले एक ब्लॉक बनाना, पेन को थोड़ा पतला किया जाए, ये है अपना कोटा। क्या है ब्लॉक? कोटा। अगला ब्लॉक बनेगा इसके बिल्कुल वेस्ट में, नाम क्या है? तखतपुर। क्या है? तखतपुर। फिर ब्लॉक बनेगा इसके दक्षिण में, नाम है बिल्हा। फिर ब्लॉक बनेगा इसके ईस्ट में, पूर्व की तरफ, क्या नाम है? मस्तूरी। तो इस जिले में कितने विकासखंड? चार, कोटा, तखतपुर, मस्तूरी, बिल्हा। ठीक है। जिले के मुख्यालय की बात करोगे तो नीले रंग से अलग से लिख देता हूं क्योंकि ये विकासखंड नहीं है, इसलिए रेड नहीं प्रयोग करूंगा। समझ में आया? जिले का मुख्यालय हेडक्वार्टर्स क्या है?
बिलासपुर। समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ नीचे लिख देते हैं, तो बिलासपुर हेडक्वार्टर, समझ गए? क्लियर है? तो कई बार मन में आता होगा ना बिलासपुर जब विकासखंड नहीं है तो कौन से विकासखंड में आता है करके, कौन से विकासखंड में आता है बिलासपुर? जिसको पता है कमेंट करो, नहीं पता तो फिर बताता हूं। बिलासपुर कौन से ब्लॉक में आता है? आप में से कोई तो बिलासपुर से होगा ना। ऋषित बता रहे बिल्हम आता है करके, और कौन बताएगा? कोई तो बिलासपुर से भी देख रहा होगा इस वीडियो को। कोई नहीं हो यार बिलासपुर से, गजब लोगों कि डरा रहे हो कमेंट करने से। कुछ नहीं बोलूंगा, हाँ नाम बता दूंगा, सही बोले हो गलत बोले हो, कोई नहीं बता रहा है। चलो बिलहच में आता है, ठीक है, तुक्का मारे थे लगते हैं। चलो तो चार विकासखंड है, चार ब्लॉक हैं, जिला मुख्यालय देख लिए क्या है, बिलासपुर है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्या देखते थे, नेशनल हाईवे याद होगा आपको, तो एक 45 याद आया, तो ये 45 को निकालो, थोड़ा सा गोरिल्ला पिंडा मरवाइए और मुंगेली करके, ये हो गया अपना नेशनल हाईवे 40। फिर एक 49 भी यहीं से निकला था क्या, मस्तूरी होके, याद है? नहीं याद है, ठीक है। अच्छा, मुंगेली की तरफ से क्या आ रहा था बताओ जरा? तो तखतपुर होते हुए, बिलासपुर होते हुए आगे सीपत होते हुए बलौदा और फिर कोरबा भाग जाता है, याद आया? नेशनल हाईवे 130, 130, ठीक है। इसके बाद ये नेशनल हाईवे नंबर 130, ये भी याद होना चाहिए, याद है? सिमगास निकला था, ध्यान है? बिलासपुर, फिर आगे मैंने बताया पाली, कटघोरा, पोड़ियो प्रोड़ा, स्टोरी याद आ रही होगी, क्लियर है? तो ये सारे नेशनल हाईवेज भी हमने क्या कर लिए, प्लॉट कर लिए। अच्छा, ब्लॉक हेडक्वार्टर्स, बिलासपुर जिले का भी मुख्यालय है, बिलासपुर संभाग है तो संभागीय मुख्यालय भी बिलासपुर ही है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद नेशनल हाईवेज हो गए। अब हम लोग क्या कर लेते हैं यार, तो विधानसभा देख लेते हैं, फिर नगर निगम देखेंगे। तो विधानसभा के लिए क्या किया जाए, तो मैप लिया जाए। आ जाओ मैप, चलो।
एक विधानसभा कोटा, फिर विधानसभा ये बीच में लेना बिलासपुर, ठीक है। फिर देखिएगा एक बनाइए तखतपुर, फिर नीचे का बनाइए बिल्हा, फिर मस्तूरी, और ये बच गया ये बेल बेलतरा, बेतलरा लिख रहा हूं मैं। तो मैंने क्या बोला, ऊपर कोटा काट देना, बीच में बिलासपुर ले लेना, दो लाइन खींचोगे तखतपुर बन जाएगा, अगली लाइन खींचोगे बिल्हा, अगली खींचोगे मस्तूरी, बीच का जो बच गया वो बेलतरा है, ठीक है। हाँ ठीक बात, चलो। अच्छा दो तीन लोग बिलासपुर से हैं बता रहे हैं, ठीक बात है, मतलब Dhara GS की पहुंच अब बिलासपुर तक भी हो चुकी है, ठीक बात है, अच्छी बात है। तो इतना सारा विधानसभा याद रखना है, विधायक विधायक याद यहां रखने की जरूरत नहीं है, टेंशन फ्री हो आप लोग। अब क्या हुआ, नगर निगम, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, तो यहां पर क्या है, बिलासपुर नगर निगम है, बिलासपुर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है। और यहां से मेयर कौन है, श्री भी लिख देता हूं, श्री राम शरण यादव। तो राम शरण यादव जी क्या है भैया, यहां से मेयर है बिलासपुर नगर निगम में, ठीक है। तो यहां पर हमारा पहला जो पॉइंट है कौन सा, प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन खत्म हो जाता है। अब नेक्स्ट ध्यान रखना, हम लोग देखेंगे क्या, तो इतिहास, हिस्ट्री। 1861 में क्या बना बिलासपुर जिला, तो जिला गठन है, ठीक है। 1956 में बिलासपुर क्या बना, संभाग, तो ये संभाग गठन है। इसके अलावा यहां पर दो आर्कियोलॉजिकल साइट है, ठीक है। एक का नाम क्या है, तालागांव, और दूसरा जो है क्या नाम है उसका, मल्हार, ठीक है। लोकेट भी कर देता हूं, तखतपुर से दक्षिण की तरफ ही आप आओगे ना, आपको बिल्कुल बॉर्डर पर मिलेगा ये ताला गांव। और वैसे ही मस्तूरी से नीचे दक्षिण की तरफ आओगे आपको मिलेगा ये मल्हार। अभी ज्योग्राफी वाले पॉइंट पे अपन देखेंगे कि ताला गांव भी एक नदी के तट पर है, मल्हार भी एक नदी के तट पर है। तो यहां पर लिखता हूं मैं दोनों के बारे में, आप लोग देखना। एक तरफ लिखता हूं मैं ये ताला गांव और एक तरफ ये है अपना मल्हार। ताला सबसे पहली बात किस नदी के तट पर है? मनियारी नदी, ठीक है। इसे और क्या कहा गया है? अमेरिका ताला। तो ताला गांव दूसरा नाम क्या है? अमेरिका पताला। कौन सी नदी के तट पर है? मनियारी नदी। यहां पर दो फेमस मंदिर हैं, टेम्पल हैं। क्या क्या नाम है? एक का नाम है देवरानी मंदिर, दूसरे का है जेठानी मंदिर। तो एक देवरानी मंदिर, दूसरा जेठानी मंदिर। कई जगह पर ना न्यूज़पेपर आर्टिकल्स में मैंने पढ़ा है कि इस मंदिर को निर्माण वाले निर्माण करने वाले कौन है करके, बट बेसिकली ना ऐसा कोई विशेष टाइप का जानकारी हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। इतना बस पता है कि लगभग लगभग शरभपुरी वंश डायनेस्टी जो था उसी के समय इनका निर्माण। समझ में आया? तो देवरानी टेम्पल, जेठानी टेम्पल, इनका जो फॉर्मेशन हुआ, या ऐसा कहो कि कंस्ट्रक्शन हुआ, फॉर्मेशन सही शब्द नहीं है, कंस्ट्रक्शन हुआ, वो किस समय हुआ है? जब शरभपुरी डायनेस्टी रूल करी थी उस समय का है। बट एक्चुअली नहीं पता चला है कि भैया कौन बनवाए हैं। अब न्यूज़पेपर में तो लिख देंगे बट उसको हम लोग ऑथेंटिक नहीं मान सकते ना यार, समझ गए। इसके अलावा यहां से ना एक मूर्ति मिली है, रुद्र शिव। रुद्र शिव के बारे में ध्यान रखना, ये ना आठ मुख वाली प्रतिमा है, अष्टमुखी, और इसमें ना ग्यारह अलग अलग जानवर जो हैं, इससे भगवान शिव के ग्यारह अलग अलग अंग को बनाकर दिखाया गया है। इस मूर्ति को आप लोग अच्छे से देख ही लो। वैसे तो मैं ऐसी आशा करता हूं कि आप लोग इसे देख ही लिए होंगे। रुद्र शिव, शंकर भगवान का दूसरा आ गया मूर्ति, ये फोटो रुद्र शिव सीजी लिखता हूं ना तब आएगा ये वाला। हम्म, ये देखो।
ये है रुद्र शिव, ठीक है। आठ मुख वाली प्रतिमा है, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ, अष्टमुखी। और भगवान के अलग अलग अंग, जैसे कान आप देख रहे हो ना, छोटा सा पक्षी दिख रहा है, तो ऐसे अलग अलग अंगों से, सॉरी अलग अलग पक्षियों से भगवान के अलग अलग अंग दिखाए गए हैं। तो ग्यारह पक्षी, सॉरी ग्यारह जानवर, पक्षी नहीं कह सकता, ग्यारह जानवर, अलग अलग जानवरों से, ठीक है। तो ऐसे ग्यारह अलग अलग जानवरों से भगवान के अलग अलग अंगों को दर्शाया गया है और आठ मुख वाली ये प्रतिमा है, ठीक। तो इसको ध्यान में रख लेना। ये क्या हो गया, स्क्रीनशॉट लेवा गया। तो क्या बताया, ग्यारह जानवर से अलग अलग भगवान के क्या दिखाए गए हैं, अंग, बॉडी पार्ट, और अष्टमुखी ये प्रतिमा है, आठ मुख वाली। नेक्स्ट मल्हार। मल्हार प्राचीन नाम प्रसन्नपुर। क्या नाम था इसका एंशिएंट नेम? प्रसन्नपुर। ऐसा कहते हैं कि प्रसन्न मात्र नाम के एक राजा थे। कौन सी डायनेस्टी, कौन सा वंश? शरभपुरी। तो राजा प्रसन्न मात्र शरभपुरी वंश के, इन्होंने ही इस शहर को बसाया था, तो अपने नाम पे प्रसन्नपुर नाम रखा था। अब नाम इसका क्या है? मल्हार। तो प्राचीन नाम, एंशिएंट नेम प्रसन्नपुर था, अब क्या नाम है? मल्हार नाम। ठीक है, किस नदी के ऊपर है? तो ये ऊपर तो नहीं, साइड में है, लीलागर नदी के तट पर है। कौन सी नदी? लीलागर रिवर। और लीलागर का प्राचीन नाम क्या था? निडिला। तो लीलागर का एंशिएंट नेम क्या था? निडिला। तो ये जो निडिला रिवर है ना, इसी के बैंक्स में, इसी के तट पर हुआ करता था ये <coughs> प्रसन्नपुर। तो निडिला प्राचीन नाम, प्रसन्नपुर प्राचीन नाम, अभी का नाम मल्हार, और नदी का भी नाम क्या है? लीलागर। ठीक है, यहां पे से एक बहुत फेमस फाइंडिंग मिली है। क्या फाइंडिंग है पता है? तो एक ना टेराकोटा का सिक्का मिला है। क्या मिला है? कॉइन, जिसमें लिखा हुआ है गामस कोसलिया। क्या लिखा हुआ है? गामस कोसलिया। ये तीन साल पहले ना कुछ व्यापम में आया था, पता है, पूछा था गामस कोसलिया सिक्का, कौन सा सिक्का? गामस कोसलिया सिक्का कहां से प्राप्त हुआ है करके, समझ गए? तो आंसर याद रखना मल्हार। इसके अलावा इस मल्हार में दो फेमस टेम्पल्स भी हैं। एक है अपने पातालेश्वर महादेव। कौन से महादेव? पातालेश्वर महादेव। और दूसरा मंदिर है डिडनेश्वरी देवी, इनका मंदिर है। तो ये दोनों क्या है? टेम्पल्स हैं, मंदिर है। पातालेश्वर महादेव और कौन सा? डिडनेश्वरी देवी मंदिर। तो ध्यान क्या रखना है? डिडनेश्वरी देवी मंदिर। ये एक बार आ चुका है, सीएमओ पेपर था, पूछा था डिडनेश्वरी देवी टेम्पल कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो डिस्ट्रिक्ट बोलेगा बिलासपुर, जगह बोलेगा मल्हार। तो डिडनेश्वरी देवी मंदिर कहां पर है? मल्हार। कौन से जिले में है? बिलासपुर। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो मल्हार और तालागांव के बारे में इतना सारा चीज आपको क्या करना है, ध्यान में रख लेना है। तो दोनों के लोकेशन को दे दिया मैंने, नदी को प्लॉट कर देंगे। अब इसके बाद क्या किया जाए, हिस्ट्री के बाद ज्योग्राफी में आया जाए। अब ज्योग्राफी की बात अगर करोगे तो सबसे पहले चट्टान, तो यहां पर अपने को क्या मिलने वाला है? कडप्पा। ये मौली धागा जो है ना वो भी लिख रहा है, रुको, कौन सा? कड़प्पा रॉक, कड़प्पा चट्टान, ठीक है। पहला खनिज इससे यहां पर चूना पत्थर मिलता है, लाइमस्टोन। दूसरा डोलोमाइट भी मिलता है। चूना पत्थर पहले बता देता हूं कहां से मिलता है, तो है तेंदुआ, चिल्हाटी और मस्तूरी से। कहां कहां से? तेंदुआ, चिल्हाटी, मस्तूरी। दूसरा खनिज जो कड़प्पा रॉक से यहां पर मिलता है वो क्या है? अपना डोलोमाइट है। अब ये जो डोलोमाइट है ये मिलता है हिर्री, बेलपान और धूमा से। हिर्री, बेलपान, धूमा, समझ गए? तो कड़प्पा से चूना पत्थर, डोलोमाइट दोनों मिलता है यहाँ पे। चूना पत्थर, तेंदुआ, चिल्हाटी, मस्तूरी, डोलोमाइट, हिर्री, बेलपान, धूमा। अब एक बात को बड़े अच्छे से समझना, 2017 फॉरेस्ट सर्विस में क्वेश्चन आया था, हिर्री किस खनिज से संबंधित है? तो याद रखना जो इंपॉर्टेंट मिनरल रिजर्व्स हैं उनको उल्टा करके मिनरल से रिलेट भी करने को कहता है। वैसे एक बार एक लामा के बारे में पीएससी पूछा था, तो एक लामा मैं आपको बताऊंगा जब मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, दुर्ग संभाग, तब, ठीक है। तो ध्यान रखना, ऐसा पूछेगा कभी मिनरल रिजर्व देख के कि हिर्री किस मिनरल से संबंधित है, आपके दिमाग में ये चीज चलनी चाहिए, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। इसके बाद हम लोग क्या देखते थे? पर्वत, हिल। तो इस जिले में कोई इंपॉर्टेंट पर्वत नहीं है। अब नेक्स्ट क्या रहता था? नदी, रिवर। तो ध्यान है ना ज्योग्राफी में पॉइंट जी, नदी बताते थे। अब नदियों को देखो यहां पर, हाँ सबसे पहले ध्यान रखना कि ये जो अपना एक रिवर है शिवनाथ, वो मुंगेली की दक्षिणी सीमा से बहकर आ रहा है, फिर ये बिलासपुर की दक्षिणी सीमा पर बह रही है, और फिर आगे ये फ्लो हो रही है किस पे? तो अपने जांजगीर चांपा के भी सदर्न बॉर्डर पर। क्या नाम है इसका? शिवनाथ। ठीक है, थोड़ा सा देखने में तकलीफ हो रहा होगा, ज्यादा डार्क हो रहा है तो, बट फिर भी इसको सिर्फ याद रखना। अब इंपॉर्टेंट नदियों को मैं लाइट कलर से बनाता हूं, ठीक है, क्योंकि ब्लू का ही अलग अलग शेड लेना पड़ेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। एक नदी थी अरपा, गौरेला पेंड्रा मरवाही से, इसी अरपा के तट पर क्या है? बिलासपुर। ये अरपा आकर क्या करती है? मिल जाती है किस पे? शिवनाथ। ये हो गई अपनी अरपा। फिर वैसे ही मुंगेली डिस्ट्रिक्ट से निकलने वाली कौन सी नदी है? तो ये नदी है अपनी मनियारी, समझ रहे हैं? तो ये मनियारी किसमें मिल रही है? शिवनाथ में, ताला गांव के बिल्कुल पास मिलती है, ताला गांव के बिल्कुल पास। अब देखो ताला गांव आ गया ना मनियारी के तट पर। वैसे ही कोरबा से निकलने वाली एक नदी है लीलागर, जिसके तट पर आपको क्या मिलेगा? मल्हार, और वो नीचे आकर किसमें मिल जाती है? शिवनाथ। तो मनियारी, अरपा, लीलागर, नीचे शिवनाथ, सब किसमें मिल रही है फाइनली? शिवनाथ। अब एक चीज ध्यान रखना, इस अरपा की एक सहायक है, नाम क्या है? खारंग। क्या नाम है? खारंग। ठीक, तो क्या क्या नदी देखे? एकदम वेस्ट में बॉर्डर पे मनियारी, ईस्टर्न बॉर्डर पर लीलागर, बीचों बीच अरपा की सहायक खारंग, सदर्न बॉर्डर दक्षिणी सीमा पर क्या है? शिवनाथ है। ठीक है, कॉइन की डायनेस्टी, ये जो गामस कोसलिया सिक्का है जो कि टेराकोटा से बना है, इसके बारे में कुछ नहीं पता, सिर्फ इतना पता है कि ये जो गामस कोसलिया लिखा है ना, ये किस स्क्रिप्ट में लिखा है पता है? ब्राह्मी में, इतना ही पता है, बाकी कुछ नहीं पता इसके बारे में। ब्राह्मी लिपि में लिखा है गामस कोसलिया, किससे बना है सिक्का? टेराकोटा। टेराकोटा मतलब बेक्ड मड, गीली मिट्टी पका के बनाते हैं इसको, बाकी इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है यार। हम्म, हाँ, तो नदियां, नदियों के बाद जलप्रपात, तो बिलासपुर जिले में कोई जलप्रपात आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब इसके बाद क्या है भैया? डैम। डैम बता देते हैं। तो ये जो अपना अरपा है ना, इसके ऊपर भैंसा झार परियोजना, खारंग के ऊपर खूंटा घाट परियोजना, इसी को क्या कहा गया है? संजय गांधी परियोजना भी कहा गया है, या नामकरण हुआ है खूंटा घाट। कौन सी नदी पर? खारंग। अरपा पर भैंसा झार। इसके बाद एक डैम और है घोंघा नदी के ऊपर, नाम है घोंघा डैम। कौन सा डैम? घोंघा। घुनघुट्टा मत करना, सरगुजा पहुंच जाओगे। घोंघा है तो घोंघा नदी पर घोंघा, अरपा पर भैंसा झार, और उसके बाद कौन सी नदी? खारंग पर खूंटा घाट। डन। तो यहां पर डैम भी हो गया, परियोजना खत्म। अच्छा, नेक्स्ट अगर अपन ध्यान से देखेंगे तो क्या था? इंडस्ट्रियल एरिया और इंडस्ट्री। तो क्या क्या इंडस्ट्रियल एरिया है यहां पर? तो इंडस्ट्रियल एरिया है फिर गिट्टी, फिर है सिलपहरी और तिफरा। इंडस्ट्रियल एरिया क्या क्या है? सिरगिट्टी, सिलपहरी और तिफरा। इंडस्ट्री की बात करोगे तो यहां पर है एनटीपीसी सीपत, एक प्रमुख उद्योग एनटीपीसी सीपत, ठीक है। एनटीपीसी सीपत 2002 में बना, उत्पादन 2008 में। तो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट 2002, प्रोडक्शन स्टार्ट 2008 और कैपेसिटी 2980, 2980 एमडब्ल्यू, 2980 मेगावाट की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। समझ में आया? तो स्थापना की शुरुआत 2002 से है, उत्पादन की शुरुआत 2008 से है, स्थापित क्षमता कुल कितनी है? 2980 एमडब्ल्यू एनटीपीसी सीपत। तो हमने क्या देख लिया? इंडस्ट्रियल एरिया भी देख लिया, इंडस्ट्री भी देख लिया। अच्छा, अब इसके बाद national park wild life sanctuary तो भैया इस जिले में नहीं है, लेकिन हाँ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसको मैं बता देता हूं। जैसे कि बिल्हा जो है ना, इसके आप नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाओगे आपको मिल जाएगा क्या? रहंगी। अब ये जो रहंगी है ना, ये क्या है? तो ये है पक्षी अभ्यारण्य, पक्षी अभ्यारण्य है। नेक्स्ट यहां पर आपको मिलेगा खोंदरा। खोंदरा क्या है? डियर पार्क है।
और ये बिलासपुर है, इसके नॉर्थ वेस्ट की तरफ आपको क्या मिलेगा? कानन पेंडारी। कानन पेंडारी क्या है जी? जू। समझ में आया? तो रहंगी पक्षी अभ्यारण्य, खोंदरा डियर पार्क और उसके बाद कानन पेंडारी जू, ये जरूर मिल जाएगा आपको। अब इसके बाद क्या किया जाए तो देखा जाए लास्ट पॉइंट, जनजाति एवं पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म। तो इसके लिए कोई अतरंगी कलर को सिलेक्ट किया जाए, एकदम चक लाल को कर देता हूं। हाँ, तो ट्राइब्स एंड टूरिज्म में सबसे पहले ट्राइब्स अगरिया, फिर है बैगा, फिर है बंझवार, फिर है पारधी, फिर है मांझी। अगरिया, बैगा, बंझवार, पारधी, मांझी, ये बेसिकली क्या है? ट्राइब्स जहां पर जो इस पर्टिकुलर बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में क्या होंगी, मिलेंगी। अब आ जाओ किस पे, तो टूरिज्म पे। ठीक है भाई, पर्यटन। तो ध्यान रखना नेशनल हाईवे 130A जो है ना, यहां पर आपको मिलने वाला है लूथरा शरीफ। लूथरा शरीफ में क्या है, तो यहां पर हजरत बाबा इंसान अली शाह, इनकी दरगाह है। किसकी? हजरत बाबा इंसान अली शाह। कहां पर? लूथरा। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट अगर देखें तो आपको क्या मिलेगा, ये मिलेगा आपको रतनपुर। अब रतनपुर तो मेरे को बताने की जरूरत ही नहीं पड़ना चाहिए। रतनपुर में क्या है, बहुत फेमस महामाया मंदिर है, महामाया माता का मंदिर। ठीक, नेक्स्ट तखतपुर के नॉर्थ की तरफ आओगे आपको मिलेगा बेलपान। बेलपान को क्या बोलते हैं? छत्तीसगढ़ का छोटा अमरकंटक। ठीक है, और यहां से एक नदी भी निकलती है जिसको बोलते हैं क्या, छोटी नर्मदा। क्लियर है? तो यहां पर कहानी खत्म। रोजगार आकाश सिंह सर शक्ति जनपद के सीईओ थे, हैं, कंपटीशन कम्युनिटी छोड़ दिए, क्या आप पोखराज सर हैं? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ भाई तुम्हारा क्या है, डरवा दे बाबू तैं मोला।
देखो मैं तो पुखराज सर हूं, इस बात को मैं जान रहा हूं। आकाश सर से पूछना पड़ेगा कि शक्ति जनपद के सीईओ थे, मेरे एक बताए नहीं और कंपटीशन कम्युनिटी छोड़ दिए। अरे अच्छा, आधा प्रश्न ये मुझसे है कि कंपटीशन कम्युनिटी छोड़ दिए क्या पुखराज सर? तो हाँ यार, कंपटीशन कम्युनिटी छोड़ दिया हूं मैं, और Dhara GS मैंने और आकाश सर ने मिलकर शुरू किया है, ठीक है। आकाश सिंह सर शक्ति जनपद के सीईओ थे, ये मैं पूछ के बताऊंगा उनसे, पूछ लूंगा कि कैसे सर शक्ति जनपद के सीईओ थे और मेरे एक बताए तक नहीं, आप एकदम कैसा टाइप का करते हो करके। चलो ठीक है, अब एक प्रश्न आप लोग से ये पूछता हूं, कोरबा पढ़ने की इच्छा है कि नहीं है? क्योंकि आप लोग का कुछ ज्यादा रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स दिख नहीं रहा है मेरे को, तो मेरे एक बता दो, कोरबा पढ़ाऊं कि कल पढ़ाऊं? कमेंट करके बताओ यार जल्दी। एक ठो आगे कोरबा पढ़ाओ, फिर आगे यस सर, तीन जन का यस सर आ गया, यस वाले लोग जीत रहे हैं, चार हो गए यस सर, बाकी लोग कुछ लिखे नहीं रहे हैं। पढ़ाना पढ़ा नहीं, पढ़ाना मत पढ़ा, मतलब क्या मतलब है कि क्या? अब जीत उन्हीं लोग की हो रही है यार, भाजपा टाइप, कांग्रेस वाले हार गए। हम्म, आ जाओ, हाँ ये अपना कोरबा आ गया। चलो आखिरी जिला है आज का, कोरबा पढ़ लेते हैं यार, नहीं तो कल के लिए लोड ज्यादा रहेगा फिर। मिशु नहीं सर अब खिचड़ी हो जाएगा। Bhavna yes sir, Agni yes sir, Kavita yes sir. असल में दिक्कत क्या है पता है? दिक्कत यह है कि जैसे नहीं पढ़ाऊंगा ना तो आगे चल के तुम ही लोग को प्रॉब्लम है, क्योंकि फिर मैं खत्म नहीं कर पाऊंगा प्री से पहले, फिर मेरे गाली दोगे तुम लोग खत्म नहीं हुआ करके। चलो फाइनली लास्ट कोरबा पढ़ते हैं, ठीक है, बढ़िया से पढ़ते हैं, खत्म करते हैं और उसके बाद फिर अपन कल करेंगे आगे। देखिए कोरबा बेसिकली आपको सबसे पहले इसके लोकेशन को समझना है। इसके लोकेशन को समझने के लिए क्या करना है, तो नॉर्थ से एक, दो, तीन, चार और ये पांच लाइन लेनी है। ठीक है, साउथ से एक, दो, तीन लाइन लेनी है और इसके पश्चिम वेस्ट की तरफ से एक। तो उत्तर से कितनी लेनी? पांच, दक्षिण से तीन, पश्चिम से एक। क्या क्या है भाई जिलों के नाम इसके पड़ोसियों के? ये है मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर। फिर अगला क्या है? अगला है कोरिया, फिर नेक्स्ट सूरजपुर, फिर ये है सरगुजा। फिर यहां से यहां तक बॉर्डर है किसके साथ? रायगढ़ के साथ। दक्षिण आएंगे, सक्ती है ये, फिर जांजगीर चांपा, ये अपना बिलासपुर और ये अपना गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो साउथ में सक्ती जांजगीर चांपा के साथ, वेस्ट में बिलासपुर गौरेला पेंड्रा मरवाही, नॉर्थ में एमसीबी है, कोरिया है, सूरजपुर है, सरगुजा है और इसके ईस्ट में पूर्व में क्या है? रायगढ़ है। ठीक है, चलो नोट्स बनाना पड़ेगा, नोट्स बनाने का समय नहीं है, नोट्स मत बनाओ, पीडीएफ से देख लो, अभी कर लो। एग्जाम टाइम में नोट्स बनाने में बहुत समस्या है, टाइम बहुत खराब होगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन। पहला पॉइंट क्या था उसमें? तो पहला पॉइंट था ब्लॉक या विकासखंड। तो ब्लॉक में देखते जाओ, सबसे पहले क्या है भैया? पहला ब्लॉक है पाली, पाली के बाद अगला है क्या? कटघोरा, कटघोरा के बाद अगला है पोड़ी उपरोड़ा। नीचे आए हमको मिलेगा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स, जिले का मुख्यालय कोरबा, और ये लास्ट में ब्लॉक करतला। पाली, कटघोरा, पोड़ी उपरोड़ा, कोरबा, करतला, पांच ठो ब्लॉक है जिसमें से एक ठो जिले का मुख्यालय, नाम क्या है? कोरबा। ठीक है, अच्छा थोड़ा सा स्पीड बढ़ा लेते हैं अपना। बिलासपुर की तरफ से नेशनल हाईवे आ रहा था 130, पाली, कटघोरा, पोड़ी उपरोड़ा और उसके बाद थोड़ा सा सूरजपुर काटते हुए सरगुजा। क्या नाम है इसका? नेशनल हाईवे नंबर 130। ठीक है, इसके बाद ध्यान रखना एक नेशनल हाईवे था 130 ए, तो ये बिलासपुर से बलौदा आया था जांजगीर चांपा के। फिर मैंने आपको बताया था कहां पहुंचेगा, कोरबा, कोरबा से करतला, फिर धर्मजयगढ़ और फिर याद है जशपुर जा रहा था, जशपुर जिला पत्थलगांव तक। नाम इसका क्या है? एन एच 130 ए। और लास्ट ये चांपा से कोरबा, कोरबा से कटघोरा, तत्काल दिमाग में आना चाहिए कौन सा, NH 149 B for Bombay। समझ गए? तो ये नेशनल हाईवेज बन गए। अब इसके बाद क्या करो यार, विधानसभा और नगर निगम। तो विधानसभा देख लेते हैं। विधानसभा के लिए क्या करना, एक लाइन लेना, ये लेना और एक सर्कल बना देना। ये विधानसभा है अपनी पाली, कौन सी विधानसभा है? पाली तानाखार। ठीक है, अगली विधानसभा ये मिलेगी आपको कटघोरा, फिर ये रामपुर और ये कोरबा। समझ गए? पाली तानाखार, कटघोरा, कोरबा और रामपुर। अब इसमें से याद क्या रखना है, तो इस बार का जो इलेक्शन हुआ है ना, इसमें से 54 सीट जो है किसको मिला है? बीजेपी। 35 सीट किसको मिला है? कांग्रेस। एक सीट मिला है किसको? गोंडवाना गणतंत्र पार्टी जीपीपी। कौन सा सीट मिला है? जीपीपी को एकमात्र सीट जो मिला है वो कौन सा है? पाली तानाखार। ठीक है कि नहीं है? डन। चलो, अगर आप जानते हो तो मेरे को कमेंट करके बता दो कि पाली तानाखार से विधायक कौन है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अगर जानते हो तो कमेंट करके बताओ। ऐसे लोग हो यार, ये कोई जन कमेंट नहीं कर रहे हो, जल्दी कोई नहीं बता पा रहा है, गजब। पूरा नाम नहीं है हीरा सिंह मरकाम, आगे का भूल गए हो, आगे भूल गए हो जी अग्नि। हीरा सिंह मरकाम पीछे लिख दिए हो, सामने का भुला गए हो तुम।
बताओ जल्दी। क्या गजब लोग हो, हाथ में मोबाइल धर के बैठे हो, जियो का रिचार्ज है, फाइव जी है, साइंस सर्च करना चाहिए, आ जाता है। फिर भी देखो आधा बता रहे हो हीरा सिंह मरकाम। हाँ अब देखो पूरा नाम कैसे आया, तुलेश्वर हीरा सिंह मरकाम। इधर ध्यान दो तुम लोग, कभी भी ऐसा ऑथेंटिक डेटा चाहिए होता है ना तुमको, वेबसाइट बता रहा हूं मैं, इधर मिलेगा। कहाँ है जी ब्राउजर? ब्राउजर में जाना, लिखना सीजी विधानसभा, समझ गए, वेबसाइट आ जाएगा सीजी विधानसभा का। उसके बाद देख लो राज्यपाल, अध्यक्ष, मुख्यमंत्री, उपाध्यक्ष, नेता प्रतिपक्ष, संसदीय कार्य मंत्री, सांसद यहाँ पे कौन है, मंत्रिमंडल में कौन कौन है, कौन कौन सा विभाग है, उसके बाद फिर वर्तमान सदस्य कौन कौन है, ये सारा ऑथेंटिक डेटा गवर्नमेंट के वेबसाइट से मिल जाएगा। समझ में आया? इधर उधर देखने कोई टेंशन ही नहीं है। ठीक, तो तुलेश्वर हीरा सिंह मरकाम पूरा नाम है उनका, श्री भी लगाओ, एकमात्र सीट मिला है इनको, ठीक है, जीपीपी को, ध्यान रखना। प्रफुल्ल कुमार ठाकुर भी बता दिए हैं, ठीक है। ईसीआई का वेबसाइट का जरूरत नहीं है जी, हमारा सरकारी ये वाला ही काफी है। कौन सा? विधानसभा, सीजी विधानसभा। चलो फाइनली लास्ट प्रशासन का आखिरी क्या है? नगर निगम। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की बात करोगे तो यहां पर क्या है? नगर निगम कोरबा, ठीक है। और यहां से मेयर कौन है? श्री राज किशोर प्रसाद, ठीक है, राजकिशोर प्रसाद हैं जो कि क्या है? मेयर, ठीक है। फाइनली क्या हो गया? प्रशासन खत्म। इतिहास पर आ जाते हैं। इतिहास के लिए देखिएगा, जिले का गठन, डिस्ट्रिक्ट का फॉर्मेशन का वर्ष क्या था? 1998। इसका मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट क्या था यार? बिलासपुर। तो बिलासपुर से कट के 1998 में कोरबा जो है वो सेपरेट जिला बना, ठीक है। अब अगर इतिहास में नेक्स्ट कहोगे ना तो यहां पर पौना खारा पर्वत पर्वत के ऊपर ना एक जगह है जिसका नाम है मेहरगढ़, ठीक है। और ये जो मेहरगढ़ है ना, यहां से प्राचीन गढ़, एंशिएंट फोर्ट के क्या मिले हैं? अवशेष।
Remains, remains of an ancient fort Mehrgarh. ठीक है, इतना ही है यहां पर इतिहास में और कुछ भी नहीं है। भूगोल में आओ, ज्योग्राफी। सबसे पहला चट्टान यहां से मिलेगा गोंडवाना। इसके बारे में डिटेल बता चुका हूं ना दो दिन से तुम लोग को। क्या खनिज बताया था? कोयला, कोल। कहां से मिलेगा? तो याद रखना भंडारण है हसदेव अरंड, फिर है सेंदूरगढ़ और लास्ट में कोरबा। एक बात और ध्यान रखना, यहां पर एक कोयले की खदान है जिसका नाम है मुकुंद घाट। ये इंडिया का लार्जेस्ट मैकेनाइज्ड कोल माइन है, भारत का सबसे बड़ा यांत्रिकृत कोयला खदान। क्या नाम है? मुकुंद घाट। भंडारण का क्या क्या नाम है? हसदेव अरंड, सेंदूरगढ़ और कोरबा। तो गोंडवाना चट्टान जिससे मिलता है खनिज के रूप में कोरबा, कहा सॉरी कोयला, कोरबा नहीं यार, गोंडवाना चट्टान खनिज के रूप में क्या प्राप्त होता है? मिलता है कोयला। कहां से मिलता है? हसदेव अरंड, सेंदूरगढ़ और कोरबा से। खदान मैंने क्या कहा है? मुकुंद घाट, याद रखना, इंडिया का लार्जेस्ट मैकेनाइज्ड कोल माइन है ये। समझे कि नहीं समझे? ठीक, डन। अब इसके बाद नेक्स्ट ध्यान रखना, यहां से एक और चट्टान है या एक और रॉक है, नाम है डेक्कन ट्रैप, दक्कन ट्रैप। और दक्कन ट्रैप से क्या मिलता है अपने को? बॉक्साइट। बॉक्साइट कहां से? तो फुटका पहाड़ है और केरला पहाड़। तो फुटका पहाड़, केरला पहाड़, ये दोनों ऐसे भंडारण हैं जहां से बॉक्साइट मिलता है इस जिले में। क्लियर है? तो दोनों खनिज मिलेंगे, गोंडवाना से कोयला, दक्कन ट्रैप से बॉक्साइट। कोयला हसदेव अरण्य, सेंदूरगढ़ कोरबा से, बॉक्साइट फुटका पहाड़, केरला पहाड़। कोयले में एक और बात ध्यान रखना, मुकुंद घाट इंडिया का लार्जेस्ट मैकेनाइज्ड कोल माइन। अब इसके बाद पर्वतों पर आए तो ध्यान रखना है आपको, पाली के नॉर्थ उत्तर की तरफ एक पर्वत मिलेगा, फिर ये जो जगह खाली है ना, यहां पर आपको पर्वतों की श्रृंखला मिलेगी। और दूसरा मेहरगढ़ भी एक पर्वत पर है जो मैंने आपको बताया था, पौना खारा। और इस श्रृंखला के आप क्या करना, वेस्ट पश्चिम की तरफ एक पर्वत और लेना। तो मैंने क्या बताया, एक पर्वत पाली के नॉर्थ की तरफ, नाम क्या है इसका, सी लिख देता हूं, चैतुरगढ़ नाम है, ठीक है। उसके बाद ये जो तीन पर्वत देख रहे हो, ये श्रृंखला है पुतका देवराही और मेहरगढ़ है पौना खारा के ऊपर। ये क्या है? ये है आपका पुटका देवराही पर्वत। ये लास्ट वाला है पौना खारा। ये जो पर्वत आप देख रहे हो ये है बिजौरा, ये आया है व्यापम में बिजौरा पर्वत, ठीक है। किसका हिस्सा है? तो छुरी उदयपुर पर्वतों का। और ये जो है अपना क्या है, ये चैतुरगढ़। क्लियर है? जब कोरबा जिले के ऑफिशियल वेबसाइट पर देखोगे ना तो चैतुरगढ़ को ही लाफागढ़ भी कहा गया है, तो उसको अलग अलग मत करना, ठीक है। चैतुरगढ़ को ही क्या कहा गया है? लाफागढ़। ये बिजौरा है, ये पुटका देवराही रेंज है और ये एक पर्वत है पौना खारा। इतने सारे पर्वत हैं। नदियों की बात करोगे तो ध्यान रखना अच्छे से कि एक नदी है जो कि यहां से फ्लो होती है, ठीक है। कोरिया से निकली थी, एमसीबी आई थी, उसके बाद फ्लो हो रही है। कोरबा शहर उसके तट पर है, नदी निकल गई नीचे। बना देता हूं ये ऐसा, ठीक है। क्या नाम है नदी का? हसदो या हसदेव, ठीक है। इसी की एक छोटी सी सहायक भी है, नाम इसका है, यहां लिख देता हूं चोरनई। क्या नाम है नदी का? चोरनई। क्लियर है? नेक्स्ट ध्यान रखना, एक नदी यहां से निकलती है, फिर बिलासपुर जांजगीर चांपा बॉर्डर पर फ्लो होती है, नाम क्या है इसका? लीलागर। उद्गम कहां से है? तो दिपका का पठार, दिपका प्लेटू से, ठीक है। और एक नदी निकल के नीचे शक्ति जाती है, नाम है इसका क्या? बोरई। इसको कल देखेंगे। तो दिपका के पठार से निकली लीलागर, बिलासपुर जांजगीर चांपा के बॉर्डर पर फ्लो हो रही है, बोरई सीधा नीचे जा रही है, हसदेव ऊपर से आ रही है, बीचों बीच हसदेव की सहायक है चोरनई। तो ये हो गई नदियां। जलप्रपातों की बात करोगे तो चोरनई के ऊपर एक वाटरफॉल है जिसका नाम है गोविंद कुंज। क्या नाम है जलप्रपात का? गोविंद कुंज जलप्रपात। ये असल में देवपहरी नाम के गांव पर है, इसलिए देवपहरी जलप्रपात भी बोलते हैं इसको। गोविंद कुंज वाटरफॉल्स देवपहरी विलेज में है, इसलिए देवपहरी फॉल्स भी बोलते हैं। दूसरा ध्यान रखना, एक वाटरफॉल जो है वो है अपने केंदई नदी के ऊपर, नाम है ये, यहाँ पर लोकेशन है, ऊपर लिख दे रहा हूं केंदई।
जलप्रपात, केंदई वाटरफॉल। कौन सी नदी के ऊपर? केंदई नदी के ऊपर। तो गोविंद कुंज और केंदई दो ही वाटरफॉल है। केंदई केंदई पे है, गोविंद कुंज जो है वो चोरनई रिवर पे। अच्छा, प्रोजेक्ट परियोजना की बात करोगे तो ध्यान रखना, ये जो अपना चोरनई का जो संगम आप देख रहे हो किसके साथ? हसदेव के साथ, वहीं पर परियोजना है जिसका नाम है मिनी माता, मिनी माता डैम। पूरा नाम क्या है इसका? हसदेव बांगो डैम। ठीक है, हसदेव बांगो परियोजना या मिनी माता परियोजना कह लो। दक्षिण की तरफ आओगे तो इसी के ऊपर क्या है? दर्री बैराज, दर्री बैराज। तो एक परियोजना दर्री बैराज, दूसरा मिनी माता हसदेव बांगो। डैम और बैराज में अंतर क्या होता है तो ध्यान रखना, जो डैम होता है ना, उस डैम में एक ऐसा ऑब्स्ट्रक्शन तो लगाते हैं नदी को रोकने के लिए, लेकिन पानी को स्टोर करने के लिए एक जलाशय होता है। फिर इसका गेट खोलते हैं तब नदी आगे फ्लो होती है। लेकिन जो बैराज होता है ना, उसमें बेसिकली क्या किया जाता है, इस प्रकार से ऑब्स्ट्रक्शन बना दिया जाता है, नदी की दिशा को मोड़ने के लिए बैराज बनता है। दो गेट लगा दिए, इधर का गेट बंद करो, इधर खोलो, नदी ऐसे बहेगी, इधर का बंद करो, इधर खोलो, नदी सीधा बहेगी। लेकिन किसी भी कंडीशन में बैराज में पानी रोकने की ऐसी जगह, जलाशय नहीं होता। तो डैम में जलाशय होता है, बैराज सिर्फ नदी के प्रवाह को मोड़ता है, समझ गए, ऐसे दो टो गेट लगा के और नहर निकाल के। तो बैराज के माध्यम से क्या किया जाता है, नदी की दिशा को मोड़ा जाता है। क्या करो, एक नहर बना दो, दोनों साइड गेट लगा दो, जिधर का गेट खोलोगे उधर पानी जाएगा। लेकिन किसी भी कंडीशन में आप जल को स्टोर करके नहीं रख रहे हो क्योंकि जलाशय नहीं है। यहां पर क्या कर रहे हो, उसी दिशा में जा रहा है, लेकिन आप क्या कर रहे हो, स्टोर करके रख रहे हो। तो बेसिक डिफरेंस जो है वो स्टोरेज का है। तो डैम में स्टोरेज होता है और बैराज में स्टोरेज नहीं होता। क्लियर है? तो ये क्या कर लिए यार अपन, नदी के बाद ये देख लिए जलप्रपात, जलप्रपात के बाद क्या देख लिए अपन, डैम। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, तो आगे हम लोग इंडस्ट्रियल एरिया और इंडस्ट्री देखते हैं। तो इंडस्ट्रियल एरिया तो कोई बहुत ज्यादा नहीं है, बट हाँ उद्योग है, उद्योग बता देता हूं आप लोगों को। एक क्या है, एनटीपीसी जमनीपाली, वही एनटीपीसी कोरबा, 1978 में स्थापना की शुरुआत, 1983 में उत्पादन, क्षमता 2600 एमडब्ल्यू, स्टैब्लिश्ड कैपेसिटी 2600 एमडब्ल्यू। इसके अलावा बालको 1965 इसकी स्थापना की शुरुआत हुई है और 1975 में बालको में क्या हुआ है? उत्पादन की शुरुआत। अब यह संयुक्त उपक्रम है। अब ये क्या है? एक संयुक्त उपक्रम है बालको, उसके बारे में जब ज्योग्राफी पढ़ेंगे देखेंगे। क्लियर है? तो यहां पर चीजें मैंने बता दी, एनटीपीसी जमनीपाली और दूसरा बालको। नेक्स्ट अब क्या ध्यान रखोगे आप, तो लास्ट में ज्योग्राफी का अंतिम पॉइंट है कोरबा का, national park wild life sanctuary. इस पूरे एरिया में यहां पर आप देख रहे हो ना, यहां पर एक एलिफेंट सैंक्चुरी डिक्लेयर किया गया है। क्या नाम है? लेमरू। डिक्लेयर है 2019 में, क्षेत्रफल है 1995 स्क्वायर किलोमीटर्स। ये वाला एरिया समझ में आया? असल में लेमरू जो है ना, इसका 90% भाग कहां पर है? कोरबा में। बाकी 10% भाग रायगढ़ के धर्मजयगढ़ वाले एरिया में भी है और सरगुजा में भी है। समझ गए? तो ध्यान आपको रखना है। क्लियर है ये बात? तो मैक्सिमम एरिया इसका 90-95% लेमरू का किसमें आता है? कोरबा। कब डिक्लेयर्ड है? 2019। एरिया 1995 स्क्वायर किलोमीटर। बीच में बहुत चल रहा था इसका एरिया कम करने के लिए, तो काफी लोग विद्रोह पर आ गए थे, तो सरकार ने घोषणा किया कि एरिया वेरिया कम नहीं करेंगे जी करके। क्लियर है? अब इसके बाद लास्ट क्या आ जाते हैं अपन, जनजाति एवं पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म। यहीं पे लिख देता हूं छोटे में कहीं पर जनजाति, एकदम चक लाल रंग से लिखता हूं। जनजाति कौन सी मिलती है यहां पर? पहाड़ी कोरवा एक जनजाति मिलेगी। दूसरी मिलती है सौता। क्या मिलती है? सौता। तो पहाड़ी कोरवा एक ट्राइब मिल जाएगी, दूसरी क्या मिलेगी? सौता। अब पर्यटन टूरिज्म की बात करोगे तो ध्यान रखना, ये जो पाली है यहां पर एक बहुत फेमस महादेव मंदिर है। कौन सा मंदिर है? महादेव मंदिर। ठीक है। इसके बाद अगर आप देखोगे तो दर्री है ना, इसके वेस्ट की तरफ आना, आपको मिलेगा छुरी। यहां पर बहुत फेमस कोसगई माता का मंदिर है। कौन सी माता? कोसगई माता। अच्छा, मिनी माता ये जो डैम है ना हसदेव बांगो, इसी में कुछ आइलैंड्स भी हैं, सतरेंगा है, फिर क्या है, बुका और गोल्डन आइलैंड। कहां पर है ये? तो हसदेव बांगो का जो जलाशय है ना, रिजर्वायर, उसी के अंदर है सतरेंगा, बुका, गोल्डन आइलैंड। ठीक है। नेक्स्ट कोरबा, यहां पर लिख देता हूं मां सर्व मंगला का मंदिर है। कहां पर? कोरबा में। दक्षिण की तरफ आएंगे तो एक दो तीन लोकेशन दिखेगा। ये है मड़वा रानी, मड़वा रानी एक छोटा सा पहाड़ है जिसके ऊपर माता का मंदिर है। ऐसा कहते हैं कि माता का ये स्वरूप अपनी शादी से उठ के आया था हल्दी लगी स्थिति में। तो कहते हैं जब वो पहाड़ पे चढ़ोगे, सीढ़ी ऊपर जाते जाओगे ना, तो आपका शरीर भी हल्दी जैसे पीला पीला दिखता है करके। तो ये मड़वा रानी है। फाइनली ये जो दो ठो बच गया है उसमें नीचे है कनकी और ऊपर है कुदुरमाल। अब ये जो ऊपर कुदुरमाल है ये कबीर पंथियों का धर्म स्थल है, और कनकी में क्या है अपने कनकेश्वर महादेव। तो क्या क्या देखे पर्यटन में? पाली, पाली में क्या है? महादेव मंदिर, छुरी कोसगई माता, कोरबा मां सर्वमंगला मंदिर, सतरेंगा बुका गोल्डन आइलैंड, हसदेव बांगो जलाशय में। उसके बाद कनकी कनकेश्वर महादेव, कुदुरमाल कबीरपंथियों का धर्मस्थल है, और उसके बाद मड़वा रानी, तो मां मड़वा रानी टेम्पल। क्लियर है? तो यहां पर ये जो कोरबा डिस्ट्रिक्ट है ना, इसका कंटेंट भी हो जाता है फिनिश, खत्म हो जाता है। ठीक है, चलो तो अनेक अनेक धन्यवाद, आप लोग मुझे लगातार दो घंटे तक झेलते रहे, इसके लिए बहुत ज्यादा धन्यवाद। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारा ये जो नया इनिशिएटिव है Dhara GS, इसको सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोस को शेयर करें। अच्छा लगता है तो लाइक करो, बेकार लगता है डिसलाइक करो, गाली दो, लेकिन कुछ तो करो भाई, कुछ तो करो। समझ में आया कि नहीं आया? तो ठीक है, इस क्लास को यहीं तक रखते हैं और अगली जो क्लास है ना, उस क्लास में मैं आपसे मिलूंगा। उसमें बिलासपुर संभाग जो है उसको मैं कल खत्म करा दूंगा, ग्यारह बजे चालू होगा। आप अपने फ्रेंड्स तक इसको शेयर करिए। प्री के लिए पढ़ाई जो हो रही है वो मेरे हिसाब से एक ठीक ठाक स्तर पर हो रही है और फ्री हो रही है, तो क्यों ना सभी लोगों तक इस इनिशिएटिव को क्या किया जाए, पहुंचाया जाए। तो आप सभी से सहयोग की अपेक्षा रखता हूं। आज की क्लास यहीं पर खत्म करता हूं, ठीक है। चलो ठीक भाई, तो आप लोग का कुछ डाउट है तो पूछ लो, नहीं तो फिर मैं बंद कर रहा हूं। सर रोड मैप बता दो, किस चीज का रोड मैप चाहिए आप मुझे पूछ लें, मैं बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप सभी को धन्यवाद।